हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत ही खुश और मन लगाकर पढ़ाई कर रहे हैं। सही है ना? पढ़ाई तो कर ही रहे होंगे, इसमें कोई डाउट नहीं, क्योंकि आप सब मेरे साथ Doubtnut में जो पढ़ रहे हैं। बच्चों, आप लोग अपना सिलेबस को ध्यान में रखते हुए तैयारी कर रहे हैं ना, क्योंकि हम तो उसी रिदम में चल रहे हैं, है ना? तो ध्यान दो कि जो जो चैप्टर्स हो गए हैं उनमें जो क्वेश्चंस हमने बताए हैं वो किस तरह से आपको अपने नोट्स में लिखने हैं। तो अपने कमर अब कस लो बेटा, अगस्त आ चुका है। मैं पूनम प्रजापत रसायन विज्ञान की कक्षा बारहवीं में आप सभी बच्चों का स्वागत करती हूँ। वैसे तो आप बहुत अच्छे से पढ़ रहे हैं, मुझे पता है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा समय को और महत्व दें, क्योंकि समय बहुत कीमती है बेटा। समय जा रहा है और जो चला गया है ना, जो बीत चुका है, उसे हम नहीं पकड़ सकते हैं। इसलिए जो मौके अपने को मिल रहे हैं, जो हम पढ़ा रहे हैं और आप पढ़ रहे हैं, उन्हें ध्यान से पढ़ो, टॉपिक क्लियर करो और जो भी आपका कोई भी डाउट है तो आप कमेंट में लिख दें, हम उसका हल आप तक पहुंचा देंगे, राइट? तो चलिए भाई, अपन ने तीन चैप्टर अपने कंप्लीट कर लिए हैं। आपको याद है? अगर है तो फटाफट कमेंट में जल्दी से जल्दी बता दो कि कौन-कौन से चैप्टर्स हो चुके हैं, जल्दी बताइए और ज्यादा से ज्यादा क्लास को शेयर कर दीजिए ताकि सभी बच्चों तक ये क्लास पहुंच सके। जल्दी से जल्दी शेयर करो फटाफट, ताकि सभी बच्चे पढ़ सके, जुड़ सके और जो चीजें नए तरीके से बताई जा रही है वो भी सीख सके। ओके, जल्दी कीजिए, फटाफट फटाफट कर दो भाई शेयर, जल्दी से, बातें नहीं करो, पहले शेयर कर दो, उसके बाद में लास्ट में जब क्लास ऑफ हो जाएगा ना तब पक्का बातें करेंगे। ओके चलें, तो आज हम शुरू करेंगे अपना नया चैप्टर जिसका नाम है d व f ब्लॉक के तत्व, राइट? आपके NCERT न्यू सिलेबस जो है उसके अकॉर्डिंग ये फोर्थ चैप्टर है। डन, बात समझ में आ रही है? नया सिलेबस देख लिया ना कि कितना पोर्शन जो है वो कट चुका है और क्या नया है, और जो नया है उसमें भी कौन-कौन से टॉपिक्स हैं बाकी हट चुके हैं, है ना? तो ध्यान से इन चीजों को कवर करो। तो आज अपन नया चैप्टर जो शुरू कर रहे हैं उसमें हम क्या-क्या पढ़ेंगे, कौन सा टॉपिक आज डिस्कस करेंगे, एक नजर उस पर आइए देख लेते हैं कि आज हम क्या पढ़ने वाले हैं। आज हम पढ़ेंगे आवर्त सारणी में डी ब्लॉक और f ब्लॉक के तत्वों की स्थिति कहाँ है, साथ ही डी ब्लॉक के तत्वों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास और उनके भौतिक गुणों के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। ठीक है बच्चों, तो अपना कॉपी और पेन को उठा लें और ध्यान केवल स्टडी पर। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं चैप्टर को एक नॉर्मल से इंट्रोडक्शन के साथ कि एक्चुअली डी ब्लॉक और f ब्लॉक के तत्व होते क्या हैं, राइट। तो अब अपन इसका परिचय पढ़ेंगे। परिचय का मतलब क्या होता है? परिचय का मतलब है कि अपने को पता हो कि डी ब्लॉक जो तत्व है या f ब्लॉक के जो तत्व हैं वो आवर्त सारणी में कहाँ पर रखे गए हैं, राइट। अगर आपको थोड़ा बहुत भी आइडिया है, वैसे तो मैं कहूँगी थोड़ा बहुत नहीं, क्योंकि आप बारहवीं में आ चुके हैं, बोर्ड क्लास को फेस करने वाले हैं, तो आपको आवर्त सारणी तो अब तक याद होनी चाहिए, और नहीं है तो आप इलेवेंथ क्लास का जो मेरा आवर्त सारणी का वीडियो बनाया गया है उसको जाकर देख लें ताकि आपको वो चीज़ क्लियर हो जाए। तो बेटा आपको पता होगा कि यहाँ पर एस ब्लॉक होता है, यहाँ पी होता है, यहाँ डी होता है और नीचे f ब्लॉक होता है। सही है, इसमें कोई डाउट नहीं है, आपको होना भी नहीं चाहिए। तो यहाँ पर जब एस और पी के मध्य जो तत्व रखे गए हैं उन तत्वों को डी ब्लॉक के तत्व कहा गया। लेकिन डी ही क्यों, कुछ और क्यों नहीं? क्योंकि हमारे पास उपकोष चार ही होते हैं और कक्ष या कोश ज्यादा हो सकते हैं, लेकिन उपकोष चार ही बताए हैं। जैसे कक्ष की बात करूं तो के, एल, एम और एन, राइट? यस और नो, जल्दी बता दो, फटाफट बता दो, ठीक है। तो इसके अंदर प्रत्येक में हम देखेंगे कि एस, पी, डी, एफ चार उपकोष होते हैं। तो इलेक्ट्रॉन जब किसी कोश में भरा जाता है तो उस कोश में भरते वक्त जब इलेक्ट्रॉन अपना अंतिम भाग कहीं पर भी फिल करता है या भरता है, या यूं कह दूं कि किसी तत्व का जब अपन इलेक्ट्रॉन्स की बात करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास की बात करते हैं, तो वो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो है आपका, उसमें अंतिम जो इलेक्ट्रॉन है जिस उपकोष में आता है वो उसी उपकोष का तत्व कहलाता है। वैसे तो मैंने आपको पीछे भी इन चीजों के बारे में बताया है और इलेवेंथ क्लास के में भी आपका पूरा चैप्टर है एस और पी ब्लॉक का, वहां भी आपने पढ़ा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में जब इलेक्ट्रॉन को भरा जाता है तो अंतिम जो इलेक्ट्रॉन होता है वो जिस उपकोष में भरा जाता है वो उसी उपकोष के तत्व हो जाते हैं, ठीक है। <clears throat> कोई दिक्कत नहीं है। तो जब अपन इन बातों को देख रहे हैं तो अपना अंतिम इलेक्ट्रॉन डी में भरा गया, इसीलिए इन तत्वों को डी ब्लॉक के तत्व कहा गया, राइट। बात समझ में आ गई, ऐसे आप में भी डिस्कस कर लेंगे। तो ये बात तो क्लियर हो गई। अब अपन थोड़ी सी परिभाषा पर नजर डालते हैं।
कि यहाँ पर इसकी परिचय में परिभाषा क्या दी गई है। तो कह रहे हैं कि डी ब्लॉक के तत्व सामान्य और असामान्य गुणों का अध्ययन करने के लिए जा रहे हैं। ब्लॉकों में तत्वों का वर्गीकरण उनके विशिष्ट गुणों के आधार पर और इलेक्ट्रॉनों को भरने के दौरान अंतिम इलेक्ट्रॉन तत्व के ब्लॉक को तय करता <clears throat> है। तत्व के किसको? ब्लॉक को तय करता है। डी ब्लॉक में तीन से बारह समूह है। इस ब्लॉक के तत्वों के कई यौगिक उद्योगों के लिए भी महत्वपूर्ण है। अब ये कह रहे हैं कि आपके डी ब्लॉक में तीन से बारह समूह है, तीन से लेकर बारह। देखो यहाँ दिख रहा है, तीन से लेकर तीन से लेकर बारह तक, राइट। तीन से बारह तक के जो किसमें हैं, वर्ग में हैं। और क्या है, ये वर्ग ही तो है, और ये क्या है आपके आवर्त है, वर्ग ग्रुप और पीरियड्स आवर्त। सही बात है बच्चों, जल्दी बता दो, बात समझ आई कि नहीं आई। कौन कौन से तत्व हैं, इनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा, सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा, इन सब की चर्चा भी हम यहीं पर करेंगे। लेकिन पहले अपने ये पता होना चाहिए कि डी ब्लॉक के जो तत्व हैं वो कौन से वर्ग में आते हैं, तीन से बारह तक के वर्ग में आते हैं, कौन से आवर्त में आते हैं, चतुर्थ, पंचम, षष्ठ और सप्तम, यानी कि चौथे, पांचवें, छठे और सातवें आवर्त में आते हैं। क्लियर बेटा, बात समझ में आ गई होगी। एक बात और, इसी आवर्त सारणी में पहले क्या था बेटा कि ये तत्व खोजे नहीं गए थे, लेकिन आज जो आधुनिक आवर्त सारणी का डिस्कशन हम कर रहे हैं वहां पर जो सिक्स डी का भाग है, जो आवर्त सारणी में ये आपका कौन सा सीरीज है, थ्री डी, ये कौन सा है फोर डी, ये कौन सा है फाइव डी और ये कौन सा है सिक्स डी सीरीज है, है ना। ये क्यों है ये मैं आगे समझाऊंगी, ओके। तो ये जो सीरीज है उसमें जो सिक्स डी में जो तत्व आ रहे हैं उनकी खोज जो है अभी हुई है, तो इसी वजह से इन तत्वों को आधुनिक आवर्त सारणी में एग्जिस्ट करवा दिया गया है। ठीक, चलें जी, ओके। अब आवर्त सारणी में इनकी स्थिति अभी देख लेना अपन ने क्या बोल रहा है स्थिति में। आवर्त सारणी में डी ब्लॉक 312 के तत्वों में शामिल है, जिनमें चार लंबी अवधियों से प्रत्येक में डी ऑर्बिटल्स उत्तरोत्तर भरे जाते हैं। उत्तरोत्तर मतलब एक के बाद एक कक्षक को भरते हैं। डी ब्लॉक के तत्वों को दिया गया है, उन्हें एक नाम दिया गया है जिन्हें संक्रमण तत्व कहते हैं। पहला प्रश्न दिमाग में आता है कि इन्हें संक्रमण तत्व क्यों कहते हैं?
और कोई नाम क्यों नहीं? क्योंकि ये जो तत्व हैं डी ब्लॉक में इलेक्ट्रॉनों का क्या करते हैं? स्थानांतरण करने, करते हैं, ट्रांजिशन करते रहते हैं। डी में ही अपने इलेक्ट्रॉन एक कक्ष से दूसरे कक्ष में भेजते रहते हैं, इसीलिए इन्हें डी तत्वों को क्या कहा? संक्रमण। नाम केवल एस और पी ब्लॉक तत्वों के बीच उनकी स्थिति के कारण भी हो सकता है। संक्रमण तत्वों धातुओं की चार श्रृंखलाएं हैं, थ्री डी सीरीज से फोर डी सीरीज, फाइव और सिक्स डी सीरीज। सही है, जरा ध्यान दो। थ्री डी सीरीज क्यों? आप अगर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को देखेंगे, इलेवेंथ क्लास में आपने पढ़ा है तो आपने देखा होगा कि अपने पास वन एस से शुरू होता है, टू पी से शुरू होता है और डी थ्री से शुरू होता है। यस और नो? हाँ या ना? यस और नो बोलो ना जल्दी। जो आपके क्या है उपकोष हैं वो two one S, two P और थ्री डी से शुरू होते हैं, ठीक। थ्री डी से शुरू होते तो वो संरचना, सॉरी, वो जो श्रृंखला है तत्वों की वो थ्री डी से शुरू होगी, तो पहला आवर्त थ्री डी, दूसरा उसके नीचे तो फोर डी, फिर उसके नीचे तो फाइव डी, फिर उसके नीचे तो क्या आएगा सिक्स डी। चार लेयर दिखाई दे रही है, हाँ या ना? डी का कॉन्सेप्ट समझ में आया, ठीक। दूसरी बात, थ्री डी का कॉन्सेप्ट समझ में आया? अगर आ गया तो फटाफट यस मैम लिखो, जल्दी कमेंट में लिखो फटाफट फटाफट फटाफट, ताकि बात क्लियर हो जाए। और दूसरी बात, ऐसा भी कहा गया है कि ये तत्व जो है एस और पी के मध्य रखे गए हैं, इसलिए भी संक्रमण तत्व कहते हैं। लेकिन बेसिकली जो संक्रमण का अर्थ होता है वो होता है इलेक्ट्रॉन का एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाना, गति करना, ट्रांजिशन, वही संक्रमण होता है। क्लियर बेटा? अगर बात समझ में आ गई तो फटाफट कमेंट लिख दो जल्दी जल्दी जल्दी। अब चलते हैं आगे। तो ये बात तो समझ में आ गई। अब थ्री डी में कौन कौन से तत्व है? तो उन्होंने कहा स्कैंडियम से जिंक तक, यूट्रिबियम से कैडमियम तक, लैंथेनम से मरकरी तक और एक्टिनॉइड से सीएन तक। बात समझ में आ गई? यस और नो? ये सीरीज है भाई, ये एक श्रृंखला है जिसमें डी ब्लॉक के तत्वों को रखा गया है। एक बात और जरा गौर देना, डी कक्षक जो होता है, या यूं कहूं कि डी जो ब्लॉक होता है, उसके अंदर बेटा अधिकतम कितने इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं आप? कितने भर सकते हो? टेन, बिल्कुल भर सकते हो। तो टेन इलेक्ट्रॉन जब आप भर सकते हैं तो इसका मतलब अधिकतम तत्व भी आपके पास कितने होने चाहिए? दस।
है कि नहीं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ, दस, है ना? बिल्कुल बात समझ आई? यस, ओके। चलें, आइए जी आइए, अब आ जाओ आगे। ये कह रहे हैं संक्रमण तत्व की परिभाषा। वैसे तो मैंने बता दी है, फिर भी एक बार बात कर लेते हैं। एक संक्रमण तत्व को उस तत्व के रूप में परिभाषित किया जाता है जिसमें अपनी निम्न अवस्था में या किसी ऑक्सीकरण अवस्था में डी ऑर्बिटल को अधूरा भरा जाता है। क्या कहना चाह रहा है? ये कह रहा है कि कोई भी डी कक्षक है जिसमें एक से लेकर दस तक इलेक्ट्रॉन है, ठीक? अगर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ, दस तक अपन भरते हैं, टू, थ्री, फोर, है ना, तो इनमें डी कक्षक क्या हो रहा है? आपके पास, आपको ये तो पता है ना कि इस तरह से कक्षक होते हैं। तो अपन एक भर दिया, फिर दो भर दिया, तीन भर दिया, चार भर दिया, पांच, अभी भी एक एक इलेक्ट्रॉन इनमें और आ सकते हैं। किसके नियम से? हुंड की बहुलकता के नियम से आ सकते हैं कि नहीं? यस। वो कहता है पहले अयुग्मित भरो, फिर पावली ने कहा कि एक में दो आ सकते हैं, हुंड ने कहा एक एक पहले भरो फिर दो दो भरोगे, ठीक, हाँ जी हाँ। तो कितने इलेक्ट्रॉन? दस आ सकते हैं ना, लेकिन इनमें ये ट्रांजिशन ही तो हो रहा है, पहले एक पांच में भरा फिर एक और आ सकता है। तो डी कक्षकों में आपस में क्या हो रहा है? डी कक्षकों में आपस में इलेक्ट्रॉनों का ट्रांजिशन हो रहा है, इलेक्ट्रॉनों का संक्रमण हो रहा है, इसीलिए क्या कहा जाता है, इन्हें संक्रमण तत्व कहा जाता है। अब सुनो, जिंक, कैडमियम और मरकरी, भाई इनमें क्यों नहीं? अच्छा ध्यान दो, आपके सामने ये तो दिखा गया है, बस मैं अभी बाद में बात करूंगी, केवल जिंक को दिखा रही हूं आपको। जिंक में ध्यान दो बेटा, कितने इलेक्ट्रॉन है, ध्यान दो जल्दी जल्दी जल्दी, कितने इलेक्ट्रॉन डी में? टेन, हाँ या ना? कैडमियम में भी टेन, मरकरी में भी टेन। क्या इसमें डी कक्षक रिक्त है? जल्दी बताओ, बिल्कुल बताओ जल्दी जल्दी, कमेंट में लिखो, है क्या? नहीं है, नहीं है तो क्या इलेक्ट्रॉनों का ट्रांजिशन होगा डी कक्षक में? नो। तो क्या ये संक्रमण तत्व कहलाएंगे? नहीं, नाम नहीं आएगा, संक्रमण तत्व नहीं, डी ब्लॉक में तो होंगे क्योंकि गुण वैसे हैं, लेकिन संक्रमण तत्व नाम नहीं होगा क्योंकि इलेक्ट्रॉनों का यहाँ पर ट्रांजिशन नहीं हो रहा है। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी। तो ये कह रहे हैं तो ठीक है संक्रमण तत्व, क्योंकि इनकी निम्न अवस्था के साथ साथ उनकी सामान्य ऑक्सीकरण अवस्था में भी उनका पूर्ण क्या है, उनका डी विन्यास पूर्ण होता है, ठीक है। तीन संक्रमण श्रृंखलाओं के अंतिम सदस्य होने के कारण उनके रासायनिक विज्ञान का अध्ययन संक्रमण धातुओं के रूप में किया जाता है, क्योंकि गुण जो है वो संक्रमण या यूं कहूं डी ब्लॉक के तत्वों से मैच कर रहा था, इसलिए डी ब्लॉक में रखा, नहीं तो इनमें इलेक्ट्रॉनों का ट्रांजिशन नहीं है, इसलिए ये संक्रमण तत्व नहीं कहे जाते हैं। क्लियर बात समझ आ गई? बिल्कुल। चलते हैं आगे। अब आता है इनका सामान्य क्या इलेक्ट्रॉनिक विन्यास की यदि आप बात करें तो पहले तो तत्व आपके सामने रखे हुए हैं, आपको दिखाई दे रहे हैं। इनकी ट्रिक से भी इनको आप याद कर सकते हैं। इनकी ट्रिक है बेटा सक ती वी कर मन फी को नी कु जिन, राइट। शक्ति वी कर मन फी को नी को जिन, आप काउंट कर सकते हैं, टेन है, ये इसकी ट्रिक है। अब एक बात, इनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास सही है। जब भी किसी तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखें और तत्व का परमाणु क्रमांक बहुत बड़ा है, यानी बहुत ज्यादा है, दस तक तो आप लिख सकते हैं, उसके बाद में आप देखेंगे कि आप जब सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखेंगे तो सभी तत्वों के आगे अक्रिय गैस को लिखते हैं। क्या लिखते हैं? अक्रिय गैस को। क्यों लिखते हैं भाई अक्रिय गैस को? क्योंकि ये वो तत्व हैं जो किसी के साथ क्रिया नहीं करते, साथ ही क्रिया ना करके भी अपने इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में कोई चेंज नहीं करते, और इनकी ऑक्सीकरण अवस्था भी हमेशा क्या होती है? शून्य। ऑक्सीकरण अवस्था नाम सुना है ना? हाँ या ना? सुना है ना? इलेक्ट्रॉनों को त्यागने की क्षमता ऑक्सीकरण अवस्था होती है। ओके, चलो ठीक है। तो कहा कि आप सब में थ्री डी सीरीज में ऑर्गन लिखें, क्यों? क्योंकि इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यदि आप परमाणु क्रमांक सॉरी यदि आप देखें तो वो कितना होता है? अट्ठारह होता है। लिख दिया। अट्ठारह के बाद में इक्कीस में कितना बचा? तीन। तो ये डी में कितने आ गए? एक और, ठीक, हाँ या ना? डी में पहले कि एस में पहले? बताओ जल्दी, ये तो आपको पता होना चाहिए किस नियम से, एन प्लस एल रूल से, कि एस में इलेक्ट्रॉन पहले और डी में बाद में, इसीलिए फोर एस टू और थ्री डी वन है। जनरली होना तो क्या चाहिए था, D two S one, but नहीं, एस की ऊर्जा क्या है, कम है, इसीलिए D four S two D one धीरे धीरे बढ़ता जाएगा। अब देखो ये अर्धपूरित है, हाँ या ना, ये भी अर्धपूरित है, यहाँ आ जाओ, ये पूर्ण पूरित अर्धपूरित और ये पूर्ण पूरित। बात समझ में आ रही है? यहाँ आ जाइए। सिमिलरली यहाँ पर भी वही सीन है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन बस यहाँ थोड़ा सा चेंज कि यदि आप तत्वों को देख लें तो यहाँ पर फोर एफ आ चुका है, क्योंकि लेंथेनम के बाद चौदह तत्व कहाँ पर चले जाते हैं, चौदह प्लस चौदह दो है ना वहां सीरीज लेंथेनॉइड और एक्टिनॉइड, तो वो अट्ठाईस तत्व यहाँ से गायब हो जाते हैं। तो चौदह तत्व पहले गायब होंगे और सिक्स डी सीरीज जो है उसमें फिर से चौदह तत्व गायब हो जाएंगे एक्टिनम के बाद में, फिर चौदह तत्व को जोड़ो तो एक सौ चार बन जाता है, राइट। तो बात समझ में आ गई होगी। तो यहाँ से ये तत्व, इनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्लियर हो जाता है। बात समझ आई? टॉपिक क्लियर हुआ या नहीं? इलेक्ट्रॉनिक विन्यास समझ में आया या नहीं? जल्दी से बताएंगे फटाफट कमेंट में, हाँ या ना, जल्दी जल्दी जल्दी, यस और नो। चलो ओके, अच्छा तो ये बात तो क्लियर हो गई, अपने को बात समझ में आ गई। तो यहाँ पर इनका सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास से पहले जीनॉन क्यों रखा गया, फिफ्टी फोर होता है। क्रोमियम कितना, थर्टी, क्रिप्टॉन सॉरी कितना होता है, थर्टी सिक्स। ओके बेटा, बात क्लियर, कोई डाउट? नो। चलूं आगे? ओके चलिए जी, अब चलते हैं आगे। अब आता है अपना कि डी ब्लॉक के तत्वों का आपने तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बता दिया, अगर कॉमन इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो तो, तो देखो सर, कॉमन इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आपको three D one two ten, four S two चलेगा, four D, four, five D और बस यहाँ पर आप four F fourteen, five F fourteen लिख देना ताकि बातें क्लियर हो जाए, बस इतना कर देना, क्योंकि हम जानते हैं क्योंकि फाइव डी और सिक्स डी जो सीरीज होती है उनमें लेंथेनॉइड और एक्टिनॉइड तत्व आ जाने की वजह से यहाँ पर एफ कक्षक भी दिखाना पड़ता है। क्लियर, बात समझ आई? ओके जी, ओके, चलो जी आगे। अब ये क्या लिख रहा है कि संक्रमण तत्व के डी ऑर्बिटल अन्य ऑर्बिटल्स एस और पी की तुलना में एक परमाणु की परिधि पर अधिक प्रेक्षित होता है। ये कह रहे हैं कि डी ऑर्बिटल अन्य ऑर्बिटल की तुलना में एक परमाणु की परिधि पर अधिक प्रेक्षित होते हैं, इसीलिए वे आसपास के वातावरण से अधिक प्रभावित होते हैं, साथ ही अपने आसपास के परमाणु और अणुओं को भी प्रभावित करते हैं। जैसे अपन देखते हैं कि परमाणु है और उसमें ये है फोर एस और ये है थ्री डी, तो यहाँ पर जब इलेक्ट्रॉन प्रेक्षित होता है तो ये एस के इलेक्ट्रॉन भी क्या होते हैं, इससे डिस्टर्ब होते हैं, जिसके कारण इन पर दो चीजें भी दिखाई देती हैं, दो इफेक्ट नजर आते हैं। एक आता है परिरक्षण प्रभाव और एक आता है नाभिकीय आकर्षण बल। ओके, अब ये होते क्या हैं मैं आगे समझाऊंगी कि परिरक्षण प्रभाव क्या होता है और नाभिकीय, क्योंकि वहां पर वो टॉपिक है, आगे टॉपिक आएगा उसी में समझाऊंगी, क्योंकि त्रिज्याओं पर जब बात आती है तो बात करेंगे। तो समझ में आ गई बात। तो ये आसपास के वातावरण, क्योंकि ये अंदर भरे जा रहे हैं, एन माइनस वन डी में भरे जा रहे हैं, जिसके कारण क्या हो जाता है, जिसके कारण तत्व जो, जो इलेक्ट्रॉन बाहर हैं वो भी इफेक्टेड हो जाते हैं। बात समझ में आ गई, क्लियर हो गई। चलते हैं आगे। अब ये कह रहा है कि इनके भौतिक गुण क्या क्या हैं। आ जाइए, अब शुरू होता है अपना मेन पॉइंट। अब तक तो जनरल इंट्रोडक्शन और इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पर डिस्कस हो गया, समझ में भी आ गया। अब अपना मेन टॉपिक क्या है, अपना मेन टॉपिक है भौतिक गुण, जहां से क्वेश्चन आते हैं। अब हर पॉइंट को अच्छे से समझना, ताकि बात के लास्ट में मैं क्वेश्चन करवाऊंगी तो एंड तक जुड़े रहो, इधर उधर की बातें मत करो बेटा, वरना टॉपिक से ध्यान हट जाएगा। इधर ध्यान दो। तो भौतिक गुण क्या होते हैं? भौतिक गुण का मतलब होता है जनरली हम गलनांक, क्वथनांक, आकार, परमाणु त्रिज्या, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, इन सब की बात करेंगे। ऊपर से नीचे, बाएं से दाएं जाने पर क्या परिवर्तन होता है। ठीक, बात क्लियर हो गई। तो ऊपर से नीचे, बाएं से दाएं, ये तो आपको पता चली गया ना कि स्कैंडियम शक्ति विक्रमण फीको निको जिन, है ना, जड़न तक, जिंक तक, है ना। तो बाएं से दाएं, ऊपर से नीचे, three D series, four D series, five D series, six D series. सही है, बात क्लियर हो गई, ये तो समझ में आई गई ये बात। अब ये कह रहा है तो सबसे पहले भौतिक गुण में ये क्या बताना चाहता है, इसको आप परिभाषा देख लेते हैं, उसके बाद अपन चलते हैं। कह रहा है लगभग सभी संक्रमण तत्व उच्च तन्यता, ताकत, लचीलापन और तापीय विद्युत चालक होते हैं। ये धात्विक गुण प्रदर्शित करते हैं क्योंकि ये सब धातुएं हैं। धातुओं का सबसे ज्यादा यदि अपने को गुण देखना है, प्रॉपर धातु देखनी है, तो आप देखो कौन सा block, D block. D block का हर तत्व आपको धातु की गुणवत्ता से रूबरू करा देता है, क्योंकि उसमें सबसे ज्यादा धात्विक गुणों की कैपेसिटी होती है। ओके, चले, तो ये कहता प्रदर्शित करता है, लेकिन ये जो तत्व हैं इनको छोड़कर बहुत अधिक कठोर होती हैं, इनमें अस्थिरता कम होती है, इनकी गलनांक क्वथनांक उच्च।
ऐसा क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन n minus one D उपकोष में भरा जाता है। तो क्या होता है, अगर n माइनस d में आप इलेक्ट्रॉन भरते जाएंगे तो बंध जो है वो प्रबल होता जाएगा। ये एक जनरल कॉन्सेप्ट बता रही हूं मैं, बाएं से दाएं ऊपर से नीचे नहीं बात कर रही हूँ, जरा ध्यान देना। N माइनस वन d की मैं बात करूं तो बंध क्या होता है, प्रबल होता है, तो इनको तोड़ना आसान नहीं, तो गलनांक क्वथनांक क्या होते हैं, उच्च होते हैं। इनके चक बात नहीं करें क्योंकि इनमें कोई इलेक्ट्रॉनों का ट्रांजिशन नहीं, इनका बंध जो है वो न्यूट्रल फॉर्म में रहता है। ठीक, बात समझ में आ गई। गलनांक क्वथनांक उच्च क्यों होते हैं, बात समझ। लेकिन वहीं पर बात आप किसकी करें, जैसे ऊपर से नीचे मुझे आना है, ऊपर से नीचे आना है, या फिर मैं कह दूं बाएं से दाएं जाना है, जरा ध्यान देना बच्चों। तो कहा गया कि बाएं से दाएं जाने पर आकार या यूं कहूं परमाणु क्रमांक में क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है ना। परमाणु क्रमांक में स्कैंडियम, टाइटेनियम, वेनेडियम, बाएं, बाएं से दाएं हो गया, ये बाएं से दाएं ये हो गया, ऊपर से नीचे अच्छा ये हो गया, ठीक है, क्लियर। ये शक्ति विक्रमण फीको निको जिन यारी जर निब मौत तक रुकावट राह में पड़े आग में कूद जा और ला हफ्ता वारे ओस ईर पत अग हग, राइट, ठीक है। जब आप स्कैंडियम, टाइटेनियम, जिंक बाएं से दाएं जा रहे हैं, बाएं से दाएं, ठीक है, अगर आपको ये चीज इसमें समझ में आ रही तो ठीक है, नहीं तो मैं इसमें भी समझा सकती हूँ। देखो अपने पास एक था ना, क्या था, अच्छा ये रही है ना, बाएं से दाएं चलो, ठीक। अगर आप बाएं से दाएं चल रहे हैं तो यहां पर आप देखेंगे, और ऊपर से नीचे जा रहे हैं तो आप देखेंगे कि परमाणु क्रमांक में क्या हो रही है, परमाणु क्रमांक में वृद्धि हो रही है। वृद्धि तो क्या होगा, आकार में भी वृद्धि, आकार में वृद्धि तो धात्विक त्रिज्या, या यूं कहूं परमाणु त्रिज्या में वृद्धि, और परमाणु त्रिज्या में वृद्धि तो क्या होगा, गलनांक क्वथनांक क्या हो जाएंगे, कम, क्योंकि बॉन्ड क्या हो जाएगा, डिस्टेंस बढ़ने से अट्रैक्शन कम हो जाता है। जैसे आपका कोई फ्रेंड है, वो दो साल तो आपके साथ रहा तो बॉन्डिंग मजबूत हो गई, जैसे ही उसकी जॉब लग गई, अच्छी जॉब कर रहा है, तो वो वहाँ से निकलकर चला गया, ठीक। अब आपकी दोस्ती धीरे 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 बातें कम होने लगी, मिलना जुलना कम होने लगा, तो डिस्टेंस आ गया, तो क्या उतनी अच्छी बॉन्डिंग रहेगी? नहीं। तो अब आपके बंद को कोई भी तोड़ सकता है, यानी कोई भी नया और दोस्त बन सकता है, इसकी प्रोबेबिलिटी ज्यादा है। तो वही ये कह रहा है कि गलनांक क्वथनांक फिर क्या होंगे, अगर आप उसे ताप देंगे तो झट से वो टूट जाएगा। बात समझ आ गई, क्लियर हो गई। तो चलते हैं अब अपन आगे। अपने पास क्या है, अपन ने यहाँ तक बात कर ली है, बात समझ में भी आ गई है। तो अपन देखते हैं कि अपने पास क्या है। अगला टॉपिक क्या था भाई अपना, अपन कहाँ पर थे? अपन थे यहाँ पर, सही है, यहाँ पर थे। ये बात क्लियर भी हो गई है। अब आ जाओ आगे। अब अपने पास है आगे क्या, किसी भी पंक्ति में इन धातुओं का गलनांक क्वथनांक असंगत व्यवहार को छोड़कर अधिकतम बढ़ता है और परमाणु संख्या बढ़ने पर नियत नियमित रूप से गिरता है। बात समझ में आ गई, मैंने बता दिया, ये टॉपिक आपको समझा दिया कि परमाणु यानी कणन की उच्च एंथैल्पी होती है, उस समय कणों में विभक्त होना इतना आसान नहीं है, यानी कि वो प्रबलतम जब बंध बनाएँगे तब तो उनका कणन एंथैल्पी का मान क्या होगा, उच्च होगा, क्योंकि वो बंध टूटना संभव नहीं है। लेकिन जैसे डिस्टेंस बढ़ता जाएगा तो वहाँ पर गलनांक क्वथनांक नियमित रूप से क्या होता जाता है, गिरता जाता है। बात समझ आ गई, चलें आगे आ जाइए। तो ये तो आपको समझ में आ ही गया है, बाएँ से दाएँ। अब इसमें थोड़ा सा ध्यान रख लेना कि ये ऊपर से नीचे जो हम जा रहे हैं, यहाँ ऊपर से नीचे जो है वो एक्चुअली बाएँ से दाएँ है, बाएँ से दाएँ है, ठीक है। और ये जो इस तरफ चल रहे हो आप, वो ऊपर से नीचे, बाएँ से दाएँ, ऊपर से नीचे, ठीक जी, बिल्कुल बिल्कुल। चले ओके, आ जाओ। अब अगला टॉपिक है आपका परमाणु और आयनिक आकार। आओ बेटा, परमाणु और आयन, ध्यान देना। Scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, ठीक। बेटा अगर आप मैग्नीज तक जाते हैं तो आकार में कमी आती है, कमी। वहीं यहाँ तक आते हैं तो स्थिर रहता है, आकार में ज़्यादा चेंज नहीं। और यहाँ पर देखें तो आकार में वृद्धि दिखाई देती है।
ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब आप देखेंगे कि इनमें ऐसा क्या है, ऐसा क्यों हो रहा है। तो कहा कि जब आप यहाँ पर इलेक्ट्रॉन को देखेंगे तो हम देखते हैं कि यहाँ पर धीरे धीरे n माइनस वन इलेक्ट्रॉन जो है अयुग्मित रहते हैं, अयुग्मित रहते हैं। ठीक है, अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों के कारण ये अट्रैक्शन बढ़ता है। कौन सा अट्रैक्शन? नाभिकीय आकर्षण। जरा ध्यान दो, देखो मैं बता रही हूँ, ये आपका परमाणु, इसके ये कक्षक है, ये n माइनस वन है, इसमें इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं, जा रहे हैं, जा रहे हैं, अयुग्मित एक एक जा रहा है, तब तक तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जैसे ही इनमें युग्मित धीरे धीरे होना शुरू होगा तो इनमें क्या होगा? प्रतिकर्षण। और प्रतिकर्षण होगा तो ये क्या करेंगे? इलेक्ट्रॉन को बाहर की तरफ फेंकेंगे, तो क्या होगा? आकार में वृद्धि होगी। अभी तक तो अंदर भर रहे थे, अच्छा लग रहा था, तो अट्रैक्शन नाभिक उसे अपनी तरफ आकर्षित कर रहा था। अब धीरे धीरे इलेक्ट्रॉन युग्मित हो रहे हैं तो उनमें क्या होता है? प्रतिकर्षण होता है, और प्रतिकर्षण की वजह से आकार में क्या होती है? वृद्धि होना शुरू हो जाती है। बात समझ आई? यस और नो? जल्दी बताओ। ठीक, इसका रीजन है, अब मैं बताती हूँ, नाभिकीय आकर्षण बल और परिरक्षण प्रभाव। तो बच्चों, नाभिकीय आकर्षण बल क्या होता है अभी मैं बताती हूँ। नाभिकीय आकर्षण बल होता है किसी भी परमाणु के नाभिक द्वारा बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित करना। किसी भी परमाणु के नाभिक द्वारा बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करना क्या कहलाता है? नाभिकीय आकर्षण बल। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। वहीं परिरक्षण प्रभाव क्या होता है? परिरक्षण प्रभाव होता है जब कोई भी परमाणु का नाभिक में या उसके कक्ष में, सॉरी, जब इलेक्ट्रॉन क्या किया जाता है, बाहर इलेक्ट्रॉन है, बिल्कुल है, और अंदर भी इलेक्ट्रॉन है, तो आंतरिक कक्ष के इलेक्ट्रॉनों के द्वारा बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉनों को क्या किया जाता है? प्रतिकर्षित किया जाता है।
और इस प्रतिकर्षण को ही हम क्या कहते हैं? परिरक्षण प्रभाव। परिरक्षण पता है क्यों है? क्योंकि ये आंतरिक कोश के इलेक्ट्रॉनों का क्या करता है? रक्षण करता है, उनकी रक्षा करता है कि वो बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन की तरफ ना जाए, इसलिए नाम दिया है रक्षण पर परिरक्षण, यानी इनकी सुरक्षा करते हुए किनसे? बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉनों को पीछे की ओर धकेल देता है, जिससे आकार में वृद्धि होती है। इसके जहां पर परिरक्षण प्रभाव बढ़ता है वहां आकार में क्या होती है? वृद्धि होती है। वहीं पर नाभिकीय आकर्षण से आकार में हमेशा क्या होती है बेटा? कमी होती है। शायद बात समझ में आ गई। It's a very important topic, इसे आपको याद होना चाहिए, आपको याद करना ही है। ओके, चलो आगे। ओके डन, ये बात क्लियर हो गई तो उतार लीजिए फटाफट जल्दी से जल्दी, ताकि बात क्लियर हो जाए। आइए जी, ये जो कह रहा है वो हम समझ चुके हैं, बस अपने को एक बार थ्योरी में पढ़ना है। श्रृंखला में समान आवेश आयन के बढ़ते हुए परमाणु क्रमांक के साथ त्रिज्या में उत्तरोत्तर कमी आती है कि हर बार जब परमाणु पर एक रूप में आवेश बढ़ता है तो नया इलेक्ट्रॉन ऑर्बिटल में प्रवेश करता है और डी इलेक्ट्रॉन का परिरक्षण प्रभाव नहीं होता है। सेम में बढ़ रहा है ना, अभी मैंने कहा ना एक एक इलेक्ट्रॉन अयुग्मित हो रहा है तो परिरक्षण का प्रभाव नहीं, परंतु जब इसीलिए परमाणु चार्ज सबसे बाहरी इलेक्ट्रॉन के बीच क्या होता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक यानी कि नाभिकीय आकर्षण बल बढ़ जाता है और आयनिक त्रिज्या क्या हो जाती है, कम। It's a natural thing, समझ में आया है, हमने अभी बात की थी वही चीज हम बता रहे हैं। क्लियर? ओके जी, ओके। अब आओ 5d ऑर्बिटल से पहले 4f के परमाणु त्रिज्या में नियमित कमी, जिसे लेंथेनॉइड संकुचन कहते हैं। डी का बात चल गया, ऊपर से नीचे क्या कह रहे हैं, 3d, 4d और 5d, 6d की बात करें तो क्या बात, ऊपर से नीचे आने पर आयनिक जो त्रिज्या है या आयनिक परमाणु आकार जो है वो क्या होगा, आयनिक त्रिज्या जो है ऊपर से नीचे आने में बढ़नी चाहिए, हाँ या ना? बिल्कुल। लेकिन 5d और 6d में ऐसा नहीं होता, इनकी जो त्रिज्या है लगभग 4d के बराबर ही रहती है। वाई क्यों रहती है? क्योंकि आयनिक त्रिज्या की वजह से आप देखेंगे कि 5d में क्या आ जाता है, फोर एफ के चौदह इलेक्ट्रॉन आ जाने की वजह से वो इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ जाती है, नाभिकीय आवेश बढ़ जाता है और वो इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित करता है, राइट। इस वजह से ऊपर से नीचे आने पर 5D और 6D सीरीज में क्या हो जाता है, इलेक्ट्रॉन में, सॉरी आयनिक त्रिज्या में क्या होती है या आकार में क्या होती है, कमी हो जाती है। चलो बात समझ में आ गई। चलो जी चलो जल्दी करो, फटाफट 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 चलें। ओके जी ओके, चलते हैं हम आगे। अब आइए आगे बात करते हैं। अब आता है घनत्व। बेटा घनत्व बराबर क्या होता है? घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान बटा आयतन। चलो अब बताओ, द्रव्यमान बढ़ने पर घनत्व बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? हाँ या ना? ऊपर से नीचे आने पर द्रव्यमान ज्यादा बढ़ रहा है तो घनत्व भी ज्यादा बढ़ेगा। इट्स अ नेचुरल, क्योंकि मैंने इसीलिए पहले ही चीजों को क्लियर किया था कि मेरे बच्चों को चीजें समझ आ जाए। द्रव्यमान में वृद्धि के साथ साथ धात्विक त्रिज्या में कमी, इन तत्वों के घनत्व सामान्य वृद्धि होती है। धात्विक त्रिज्या में तो कमी हमें पता है क्यों होती है, क्योंकि आंतरिक कोश में इलेक्ट्रॉन भरा जा रहा है। टाइटेनियम से कॉपर तक घनत्व में उल्लेखनीय वृद्धि देखी जा सकती है। क्लियर? ओके, कोई दिक्कत नहीं। ओके, आओ भाई, आयनीकरण एंथैल्पी। आयनीकरण एंथैल्पी क्या होती है? डी ऑर्बिटल में जब इलेक्ट्रॉन भरते हैं तो परमाणु पर चार्ज में धीरे-धीरे वृद्धि होने के कारण बाएं से दाएं संकरण तत्वों की प्रत्येक श्रृंखला के साथ आयनीकरण एंथैल्पी में वृद्धि होती है। ध्यान दो, आप देख रहे हैं कि धीरे-धीरे परमाणु क्रमांक बढ़ रहा है, हाँ या ना? चाहे ऊपर से नीचे हो चाहे बाएं से दाएं हो, बढ़ रहा है। जब आकार बढ़ रहा है तो क्या इलेक्ट्रॉन बाहर से जुड़ पाएगा? क्या पॉसिबल है? क्योंकि आयनीकरण एंथैल्पी या आयनन जो ऊर्जा होती है वो क्या होती है, किसी भी परमाणु के बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉन को जोड़ने के लिए आवश्यक ऊर्जा। तो क्या जुड़ना आसान होगा? नहीं, क्योंकि नाभिक से दूरी ज्यादा है, जितनी ज्यादा डिस्टेंस उतनी ज्यादा ऊर्जा दी जाएगी इलेक्ट्रॉन को परमाणु के बाह्यतम कक्ष में जोड़ने के लिए। क्लियर? बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दो यस मैम। ओके, तो ये कहता है कि लगातार क्या होती है, वृद्धि होती रहती है, हालांकि कई थोड़े छोटे मोटे बदलाव वो चलते रहते हैं। ओके, चले आ जाओ जी, आ जाओ। ये तो हम बात कर ही चुके हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ऑक्सीकरण अवस्था, द मेन टॉपिक।
ऑक्सीकरण अवस्था क्या होती है बेटा? संक्रमण तत्वों की बात करूं ना मैं, शक्ति विकर्मन फीकोनिकू जिन, सही। हमेशा इनकी सीरीज को यदि आप देखेंगे तो इनमें इलेक्ट्रॉनिक, इनके जो ऑक्सीकरण अवस्थाएं होती हैं वो वेरिएशन देती है, परिवर्तनशील होती है। इसका तो पता है क्यों है, क्योंकि यहाँ पर ट्रांजिशन होता है इलेक्ट्रॉनों का, इसलिए। तो ये होता है plus two plus two plus three plus two plus three plus four plus two plus three plus four plus five plus two plus three plus four plus five plus six plus seven, अच्छा प्लस सिक्स प्लस फाइव, बस प्लस फोर, ठीक है, ओके। तो अब चलते हैं, अच्छा इसमें प्लस थ्री भी कर सकते हैं आप स्कैंडियम में, क्योंकि सारे इलेक्ट्रॉन निकल जाने की वजह से ये होता है। यहाँ पर वापस plus two plus three plus four plus five plus six plus two plus three plus four plus five plus two plus three plus four plus two plus three और यहाँ पर प्लस टू। आप देखेंगे कि बाह्यतम कक्ष d और एस है, डी वन डी टू तो दोनों इलेक्ट्रॉन चले गए, डी टू एस टू तो चार इलेक्ट्रॉन चले गए। तो इस प्रकार धीरे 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 क्या होता है, ऑक्सीकरण अंक बढ़ता जाता है। सबसे ज्यादा ऑक्सीकरण अंक किसका होता है, मैग्नीज का। लेकिन ऑक्सीकरण अंक की ही बात करूं तो ऑस्मियम और रीनियम जो होता है उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस एट तक जाती है। सेकंड बात, ऑक्सीकरण अवस्था किस पर निर्भर करती है, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन। अयुग्मित इलेक्ट्रॉन जितने ज्यादा उतनी ज्यादा उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट। आप चाहें तो मैग्नीज को चेक कर सकते हैं, मैग्नीज को चेक कर सकते हैं, आपको पता चल जाएगा कि आपके पास कितने अयुग्मित इलेक्ट्रॉन हैं, राइट। मैग्नीज है ना, जिसमें क्या होता है, d कितना होता है, d होता है फाइव फोर एस टू, राइट। तो पांच अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है और एस के पास दो, तो पांच और दो सात, सात के साथ इलेक्ट्रॉन क्या कर देता है, डोनेट कर देता है और स्थायी ऑक्सीकरण अवस्था प्लस सेवन प्रतिशत करता है। क्लियर, बात समझ में आ गई? तो फटाफट उतारेंगे जल्दी से जल्दी, देखिए ताकि बात समझ में आ जाए। चले याद रखना, यहाँ से क्वेश्चन आता है मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी होती है, प्लस आठ। आई अगला है रासायनिक प्रतिक्रिया। तो ये क्रियाशील तो होते हैं, आपने लोहा देखा है, पानी आ, क्या रखते हैं, अगर अपन बाहर रख देते हैं उसको तो वो क्या हो जाता है, लोहा जो है वो जंग लग जाता है, राइट। तो अत्यधिक क्रियाशील तो है ही।
और इसका रीजन क्या है? अपनी रासायनिक प्रतिक्रिया से व्यापक रूप से भिन्न होती हैं। ये एसिड में घुलने के लिए पर्याप्त रूप से इलेक्ट्रोपॉजिटिव है, यानी अत्यधिक क्या होता है? अत्यधिक क्या होता है? किसी भी एसिड में घुलने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। इसका मतलब है कि ये एकल एसिड के साथ भी प्रतिक्रिया नहीं करता। आपको याद है कि धातुएँ जो होती हैं वो अम्ल के साथ रिएक्शन कर जाती हैं, राइट। तो थ्री डी श्रृंखला की धातुएँ अपेक्षाकृत अधिक प्रतिक्रियाशील होती हैं और इनका ऑक्सीकरण हो जाता है। हालाँकि वास्तविक दर जिस पर ये धातुएँ हाइड्रोजन आयन जैसे ऑक्सीकरण एजेंटों के साथ प्रतिक्रिया करती है कुछ समय में धीमा हो जाता है। आपने थर्ड चैप्टर में भी पढ़ा था कि जिंक जो है वो एनोड की तरह काम करता है। क्यों? क्योंकि उसमें क्या होता है, इलेक्ट्रॉन त्यागने की क्षमता ज्यादा है, क्योंकि वो अत्यधिक क्रियाशील होता है, राइट। वहीं कॉपर की इतनी नहीं होती है, तो बाएँ से दाएँ जाने पर धीरे धीरे क्रियाशीलता क्या होती जाती है, कम होती चली जाती है। चलूं आगे? ओके जी, ओके, चलते हैं आगे। अब आता है मुख्य गुण, जो जहाँ से क्वेश्चन भी आता है, चुंबकीय गुण। ये भी किस पर निर्भर करता है बेटा? अयुग्मित इलेक्ट्रॉन पर। जितने ज्यादा अयुग्मित इलेक्ट्रॉन उतना ज्यादा उसका चुंबकीय गुण होगा, यानी आकर्षित करने की क्षमता उतनी ही ज्यादा होगी। मैंने पहले ही बताया अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है तभी नाभिक से अट्रैक्शन ज्यादा है, जब युग्मित तो अट्रैक्शन कम, परिरक्षण प्रभाव बढ़ जाता है, राइट। अब समझ आ रहा है ना कि मैंने वहाँ पर वो सब क्यों बताया था, क्लियर है जी। तो ये कह रहे हैं कि चुंबकीय क्षेत्र जब लगाया जाता है तो चुंबकीय व्यवहार दिखाते हैं, प्रतिचुंबकीय, अनुचुंबकीय, युग्मित इलेक्ट्रॉन, युग्मित इलेक्ट्रॉन, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन। कोई अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं होता है और चुंबक द्वारा विकर्षित होता है, जबकि अनुचुंबकीय में आकर्षण होता है अयुग्मित इलेक्ट्रॉन के कारण। चुंबक द्वारा अत्यधिक आकर्षण होते हैं, लोह चुंबकीय पदार्थ कहलाते हैं। लोह चुंबकीय कौन होते हैं? जिनमें लोहे के समान जो आयरन होता है उसके आकर्षित करने की क्षमता ज्यादा होती है, तो वहाँ पर अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ जाती है, तो वहाँ पर लोह चुंबकीय पदार्थ कहा जाता है। ऐसे प्रत्येक इलेक्ट्रॉन का एक चुंबकीय गुण होता है, जिसे अपन कोणीय और कक्षीय गति में भी देख सकते हैं। इसका एक फॉर्मूला है जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ओके, हाँ या ना। तो कहा बेटा अयुग्मित इलेक्ट्रॉन जिसे अपन बी एम द्वारा, जिसे बोहर मैग्नेटॉन भी कहा जाता है, अब यहाँ पर देखो एन जो है वो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या है। अगर किसी भी तत्व में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन एक, दो, तीन, चार और पांच है, पांच ज्यादा नहीं होंगे क्योंकि पांच के बाद युग्मित होना शुरू हो जाते हैं। तो जिसका भी है तो उसके लिए one point seven three B M, दो है तो two point eight three, three है तो three point eight nine eight seven और फोर पॉइंट नाइन जीरो और फाइव पॉइंट नाइन टू। राइट, बात समझ में आ गई होगी सभी को। अब आप चाहें तो मैं निकाल के भी दिखा सकती हूँ कि किसी का भी अपने को यदि देखना हो तो अपन कैसे देखेंगे। आओ बेटा, मैग्नीज अमन, अब अपन देखें तो इसके पास पांच अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है, राइट। अब पांच अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है तो क्या करें भाई, तो हम लिखेंगे फाइव रूट में कोष्टक फाइव प्लस टू, हाँ या ना, बी है। अब पांच गुणा सात बी एम, अब थर्टी फाइव का रूट निकालो। अब तो जान निकल जाएगी, है ना, कि इसका रूट कैसे निकालें, ये वो, तो निकालने की कहाँ जरूरत है। एक है तो one point something, two, three point something, four point और पांच है तो पांच अयुग्मित है, तो आंसर आएगा five point nine two Bohr magneton. हाँ या ना, सिंपल ना, वेरी इजी, वेरी इजी, बस समझने की कोशिश करो। उतारो उतारो उतारो, जल्दी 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 चलें। आइए जी आगे चलते हैं। रंगीन आयनों का निर्माण, इन सब में आपको पता है एक ही चीज आ रही है बार बार, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन, अयुग्मित। यहाँ भी अगर अपन बात करें d ब्लॉक के तत्वों की तो ये सब ज्यादा रंगीन होते हैं क्योंकि इनमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन पाए। अयुग्मित इलेक्ट्रॉन के कारण ये क्या होते हैं, कलरफुल होते हैं। जरा पढ़ लें। कम ऊर्जा वाले डी ऑर्बिटल से एक इलेक्ट्रॉन उच्च ऊर्जा कक्षक में जाता है, ऊर्जा का अवशोषण होता है, प्रकाश की आवृत्ति से मेल खाती है। अवशोषित आवृत्ति आमतौर पर दृश्य क्षेत्र की होती है। ये तो पता है ना, इलेवन में पढ़ के आए हो कि हम केवल दृश्य प्रकाश क्षेत्र को ही देख सकते हैं, बाकी सब विजिबल नहीं है, राइट। तो वहां पर प्रकाश क्षेत्र में से कोई भी किरण उठाई उसका विपरीत आपको दिखाई देगा, जैसे रेड है ना तो ग्रीन दिखाई देगा, ओके। तो इस प्रकार अपने को विपरीत कलर दिखाई देते हैं। और इनकी आवृत्ति लिगेंड की प्रकृति, लिगेंड वह तत्व जो इलेक्ट्रॉन युग्म दान करता है उसे लिगेंड शब्द से बोलते हैं। धातु आयन का आकार, यदि आकार छोटा है तो देना संभव नहीं, आकार बड़ा है तो इलेक्ट्रॉन आसानी से दे दिया जाएगा। साथ ही धातु की ऑक्सीकरण अवस्था, यानी जितनी ज्यादा ऑक्सीकरण अवस्था होगी उतने ज्यादा अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होंगे, और जितने ज्यादा अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होंगे उतनी ज्यादा उसकी क्या होगी, रंगीन होने की प्रवृत्ति होगी।
हाँ या ना? जल्दी से बता दीजिए फटाफट। ओके जी, ओके, क्लियर। उतार लीजिए बच्चों, चलते हैं आगे। जटिल यौगिकों का निर्माण, या यूं कहूं बेटा संकुल यौगिकों का निर्माण। अब आप सोच रहे हैं मैम संकुल मतलब क्या? संकुल मतलब कुछ नहीं होता। कोई भी जब तत्व है या कोई भी धातु है दूसरे यौगिक के साथ जुड़ जाती है, जैसे Fe है, H2O के साथ रिएक्शन करता ही है, कोई शक तो नहीं। तो यदि Fe बहुत सारे H2O के साथ में रिएक्शन कर रहा है तो अब जो आपको उत्पाद मिलेगा वो क्या होगा? संकुल यौगिक होगा। क्या होगा? संकुल या जटिल यौगिक। क्लियर? बात समझ आई? तो इसमें कुछ एग्जांपल्स देकर के बताया गया है जो अपन एक बार डिस्कस कर लेते हैं। देखो जी देखो, धातु आयनों के छोटे आकार और उच्च आयनिक आवेश और बंधन निर्माण के लिए डी ऑर्बिटल की उपलब्धता के कारण संक्रमण तत्व कई जटिल यौगिक बनाते हैं। कुछ जटिल यौगिकों के आयनों के कारण यह कार्य होता है। FeCN का whole six, C U N H three, M N H two और C U C L four, right. धातुएं जो हैं वो दूसरे तत्वों के साथ में एक से अधिक संख्या में जुड़ जाए तो वह संकुल यौगिक कहलाते हैं। और यहाँ पर ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है, जनरली धातुएं इलेक्ट्रॉन का दान करती है, लेकिन जब ये संकुल यौगिक बनाती हैं तो उस दौरान धातुएं इलेक्ट्रॉन ग्रहण करती है। It's a very important, very very important. Generally क्या होती है, इलेक्ट्रॉन दान ही करेगी वो धातुएं, लेकिन जब आप संकुल के रूप में बात कर रहे हैं तो वहां पर क्या होगा, वहां पर वो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करते हैं। क्लियर? बात समझ में आ गई? चलते हैं आगे। ओके जी ओके, उतारो फटाफट। इनमें से एक क्वेश्चन कंफर्म आता है कि संकुल क्यों बनाते हैं। आकार छोटा होता है, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने के लिए डी कक्षक रिक्त होता है, इसीलिए ये आसानी से क्या करते हैं, जटिल यौगिकों का निर्माण करते हैं। चले आइए जी आइए आगे। उत्प्रेरकीय गुण। उत्प्रेरक मतलब उत्प्रेरक की सतह पर क्या होती है, अभिक्रियाएं होती हैं जो खुद भाग न लेकर भी दूसरों की वेग को बढ़ा देते हैं या कम कर देते हैं, राइट। ऐसा क्यों? तो सतह पर जगह होनी चाहिए। तो कहा गया कि उत्प्रेरक जो होते हैं वो डी ब्लॉक के जो तत्व होते हैं वो अधिक, क्योंकि इनके पास रिक्त डी कक्षक पाया जाता है, इनके पास रिक्त डी कक्षक पाया जाता है।
ओके, बात समझ आ गई है। यस, आइए जरा ये क्या कह रहा है सुन लें एक बार। उनके यौगिकों में अपनी उत्प्रेरक की गति होती है, इनमें ऑक्सीकरण अवस्था और कॉम्प्लेक्स बनाने के कारण ऐसा होता है। ठोस सतह पर उत्प्रेरक की सतह के अभिकारक अणुओं और परमाणुओं के बीच बंधन का निर्माण शामिल होता है। इसका प्रभाव उत्प्रेरक सतह पर अभिकारकों की सांद्रता में वृद्धि, अणुओं में बंधों के कमजोर होने पर पड़ता है। इसके अलावा यौगिक संक्रमण धातु आयन अपनी ऑक्सीकरण अवस्था बदल सकते हैं, वे उत्प्रेरक के रूप में अधिक प्रभावी हो जाते। बात समझ आई? यस और नो, जल्दी बताओ, फटाफट बताओ। राइट, ऑक्सीकरण अवस्था बदलेगी वो तो हमें पता ही है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, डी कक्षक का रिक्त होना, जिसकी वजह से ये उत्प्रेरकीय गुण प्रदर्शित करता है। चलें, बिल्कुल आओ जी आओ। अंतरीय काल अंतराली यौगिकों का निर्माण। अंतराली मतलब धातुओं का स्ट्रक्चर बेटा ऐसा होता है, ठीक है, ऐसा होता है। इनके ऐसा होने की वजह से इनके बीच में क्या होते हैं, अंतरकाशीय स्थल पाए जाते हैं, अंतरकाशीय स्थल, ठीक। ये अंतरकाशीय स्थल में अगर दूसरा तत्व आ जाता है तो ये क्या करते हैं, अन्य यौगिक का निर्माण कर देते हैं। जनरली हम कहते हैं कि इनके मध्य अधातु जो होती हैं वो आती हैं, क्योंकि उनका आकार क्या होता है बेटा, कम होता है, आकार छोटा होता। क्लियर, बात समझ में आ गई? क्योंकि आकार छोटा होने की वजह से ये इन, इन अंतरकाशीय स्थलों में प्रवेश कर जाते हैं और इसीलिए इनसे बनने वाले यौगिकों को क्या कहा जाता है, अंतरकाशीय यौगिक कहा जाता है, क्योंकि इनके धातुओं के मध्य रिक्त स्थान पाए जाते हैं जहां पर कोई ना कोई तत्व जिनका आकार छोटा, जनरली वो अधातुएं होती हैं। क्लियर, बात समझ आई? ओके जी ओके, जल्दी चलते हैं आगे। देखो जरा क्या कह रहा है, देखो वही कह रहा है जो हम पढ़ कर आए हैं। वे तो वो बनते हैं हाइड्रोजन, कार्बन, नाइट्रोजन छोटे परमाणु धातुओं के क्रिस्टल जाल के अंदर फंस जाते हैं और आमतौर पर न तो ये आयनिक होते हैं ना ही ये सहसंयोजी, ये बंध नहीं बनाते इनके साथ, बस केवल रहते हैं, क्योंकि जैसे ही आप ताप दोगे तो वहां से वो वापस निकलना शुरू हो जाते हैं। याद करो कि अपन जब रिएक्शन पढ़ते हैं तो अपन लिखते हैं एफ ई एन आई और अपचयन करवाते तो अपन लिखते हैं एच टू। ये एच टू आ कहाँ से रही है? इन धातुओं के अंतरकाशीय स्थल से आ रही है, क्योंकि इनके मध्य अधातु के रूप में वो विन्यासित है और जब आप उसे यूज कर रहे हैं तो वो फटाफट क्या आती है, वो स्थान छोड़कर निकलना शुरू हो जाती है। क्लियर? उदाहरण के लिए T I C, M N four N, F E three H, V H zero point five six, ये क्या है, इनकी मात्राएं हैं कि कितनी मात्रा में इनके अंतरकाशीय स्थल में मौजूद है। ओके, चलो आगे, बिल्कुल चलते हैं आगे। अब आता है, ये लिख रहा है क्या, अच्छा ये लो इरेज कर देते हैं। इनका गलनांक उच्च होता है अंतरकाशीय स्थल बनाने की वजह से, ये बहुत कठोर कठिन है और धात्विक चालकता बनाए रखते हैं क्योंकि इनके पास स्पेस होता है इलेक्ट्रॉन गमन करने के लिए, रासायनिक रूप से निष्क्रिय होती हैं। कौन? वह धातुएं जो अंतरकाशीय स्थल में प्रविष्ट करती हैं, किनके? धातुओं के। राइट, बात समझ आ गई। चलिए जी आगे, लास्ट और मेन टॉपिक है मिश्र धातु। कोई भी धातु है बेटा, उस धातु के अंदर यदि अन्य कोई धातु छोटे छोटे टुकड़ों के रूप में यदि बिखर के उसके अंदर प्रवेश करी हुई रहती हैं, दूसरी धातु, पहली धातु एक तो मेन है ही जैसे आयरन है, उसके साथ में आपने तांबा मिला दिया है ना, तो वहां पर वो धातुएं क्या कहलाती हैं, मिश्र धातुएं। ये कहूं जब दो या दो से अधिक धातुएं परस्पर मिल जाती हैं तो एक नया यौगिक तैयार होता है जिसे मिश्र धातुएं कहा जाता है। क्लियर, बात समझ में आ गई? ठीक है जी, आओ जल्दी। लिख रहा है ना, मिश्र एक सजातीय ठोस सोलह होता है जिसमें एक धातु के परमाणु दूसरे धातु के परमाणु के बीच यादृच्छिक यानी कि बिखरा हुआ वितरित होता है। संक्रमण धातुओं के समान त्रिज्या अन्य विशेषताओं के कारण धातुओं के मिश्र आसानी से मिश्र धातुएं बन जाती हैं और बनी मिश्र धातुएं कठोर होती हैं। इनका गलनांक उच्च होता है। सबसे प्रसिद्ध है लोह मिश्र धातुएं, क्योंकि जो कॉपर, क्रोमियम में वेनेडियम और मोलिब्डेनम और मैग्नीज जैसी धातुएं जो हैं वो क्या करती हैं, स्टेनलेस स्टील से बने हुए जो अपने पास बर्तन होते हैं उनके अंदर इन धातुओं का यूज किया जाता है ताकि वो क्या ना हो, जल्दी से खराब ना हो। कई बारी ऐसा कहा जाता है कि जो धातुएं होती हैं उनमें दूसरी धातुएं मिला देने से उनकी गुणवत्ता बढ़ जाती है, उनकी स्टेबिलिटी बढ़ जाती है, वो ऑक्सीकृत नहीं होते और लंबे समय तक चलते हैं। इसीलिए ज्यादातर धातुएं मिश्र धातुओं के रूप में उपयोग में लाई जाती। बात समझ में आए? भौतिक गुण क्लियर हो गए। हमने भौतिक गुण कौन कौन से पढ़े? परमाणु आकार, आयनिक त्रिज्या, गलनांक, क्वथनांक, है ना, संकुल यौगिकों का बनना, रंगीन गुणों को प्रदर्शित करना और ऑक्सी, ऑक्सीकरण अवस्थाओं में परिवर्तन, संकुल यौगिक का बनाना, जटिल यौगिकों का बनाना और लास्ट में पढ़ लिया मिश्र धातुओं का बनाना। ठीक है, इस प्रकार ये बारह ऐसे गुण हैं जो धातुओं के भौतिक गुणों को प्रदर्शित करते हैं। तो अब अपन थोड़े से क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेते हैं, उसके बाद में अपन इनसे संबंधित जो तत्व या नए यौगिक बन रहे हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो पहले सबसे पहले देखते हैं, पहला प्रश्न है, निम्न में से डी ब्लॉक का तत्व है, जल्दी बताओ कौन सा है? गैडोलिनियम, एस, सी एस या एच एस? देखा है कहीं? हाँ या ना? जल्दी कमेंट में बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। आंसर क्या होगा? ए बी सी में से right answer is very good. जो पढ़ रहे हैं उन्हें तो पता है, जो नहीं ध्यान दिए हैं वो तो बारह बज चुके हैं। B is right answer. Second question, अधिकतम ऑक्सी, ये तो सबको आना चाहिए, मैंने बोला था अभी पढ़ाते वक्त कि अधिकतम ऑक्सीकरण अवस्था कितनी होती है, कमेंट में बताओ जल्दी, कितनी? जल्दी जल्दी, प्लस एट, वेरी गुड, याद है? ओके, अब आओ एक और क्वेश्चन, कौन प्रथम संक्रमण श्रेणी से संबंधित नहीं है? अभी इतनी देर से मैं लिखी नहीं हूं, ये सब तो आ ही रहे हैं, क्या ये आया था कहीं पर? नो, नहीं आया ना, तो इसका मतलब राइट आंसर इज सी. शुरुआत करते हैं डी ब्लॉक के तत्वों से बने यौगिकों की कुछ तैयारी जो हम कैसे बनाते हैं उनके बारे में एक बार डिस्कस करेंगे। सबसे पहला है पोटेशियम परमैंगनेट। पोटेशियम परमैंगनेट, बेटा ये आपके बारहवीं क्लास के बच्चे तो ध्यान देना, तुम्हारे प्रैक्टिकल में आता है ये, ठीक है। एसिड बेस रिएक्शन होती है, ऑक्सीकरण अपचयन अभिक्रियाएं होती है, तो ऑक्सीकरण अपचयन जो अभिक्रियाएं होगी वहां पर पोटेशियम परमैंगनेट की रिएक्शन जो है वो मोहर लवण के साथ करवाई जाती है, F E S O four, right. बात समझ में आ गई या नहीं? फटाफट जल्दी से कमेंट में लिख दो। तो ये एक टाइट्रेशन का भी पॉइंट है, यानी आपके प्रैक्टिकल का भी एक रिलेटेड पार्ट है, रिलेटेड नहीं मेन पार्ट है। ओके, ऑक्सीकरण अपचयन की अभिक्रिया होती है तो पहला क्वेश्चन जो 10 नंबर का आता है उसके अंदर अपन यही टाइट्रेशन करवाते हैं, ठीक है। इसीलिए बता रही हूँ क्योंकि आपको तो ये एग्जाम देना ही है, साइंस के बच्चे तो प्रैक्टिकल देंगे कि नहीं, तो ध्यान से समझना, ठीक है। तो ये बनता कैसे है, डी ब्लॉक के एलिमेंट इसमें कितना रोल अदा करते हैं, एक बार चेक कर लेते हैं। तो पोटेशियम परमैंगनेट का फॉर्मूला क्या होता है बेटा? के एम एन ओ फोर। कई बार बच्चे पता है इसको पोटेशियम डाइक्रोमेट पता नहीं क्या क्या नाम लिख देते हैं। अरे डाइक्रोमेट में क्रोमियम आता है भाई, सी आर आता है, पोटेशियम तो है पर पर मैग्नेट, मैग्नेट मतलब मैग्नीज एम एन, ओके। तो इसका फॉर्मूला होता है क्या? K M N O four, right. आई आप देखते हैं कि पोटेशियम परमैंगनेट जो है उसको अपन लाल दवा भी कहते हैं, ओके, तो इसको हम लोग किससे बनाते हैं? पायरोलुसाइट से तैयार करते हैं, जिसका फॉर्मूला क्या होता है? MnO2। इसे निम्नलिखित चरणों में हम कवर कर सकते हैं। जैसे सबसे पहला पॉइंट है, जो MnO2 है उसका पोटेशियम मैग्नेट KMnO4 में बदलना, राइट। KMnO4 जो है, KMnO4 नहीं बदलेगा, अभी K2MnO4 होगा, राइट, जिसे हम कहेंगे पोटेशियम मैग्नेट, राइट। अब इससे पोटेशियम मैग्नेट कैसे बनाएंगे आप, यानी कि MnO2 की रिएक्शन किसके साथ आप करवाओ कि K2MnO4 बन जाए, सोचो, है ना। यानी कि अपने पास क्या रिएक्शन ऐसी हो कि अपन ये कार्य आसानी से लेबोरेटरी में भी कर सकते हैं। तो बताया गया कि जब आप क्या पायरोलुसाइट यानी कि MnO2 की रिएक्शन O2 के साथ, हवा यानी O2, KNO3 के साथ, KClO3 के साथ ऑक्सीकरण एजेंट यानी ऐसे ऑक्सीकारक जो दूसरों को ऑक्सीकृत कर देते हैं, उनके साथ में KOH के साथ मिश्रित करके हरे रंग का पोटेशियम मैग्नेट बनता है। KMnO2 से KMnO4 बनता है, राइट। हाँ या ना, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। तो हरे रंग का क्या बन जाता है? पोटेशियम मैग्नेट बन जाता है। देखो MnO2 KOH के साथ रिएक्शन, तो MnO2 minus K plus OH minus, oxygen जो है आपके पास दो ऑक्सीजन है, O minus O plus, right. O2 तभी तो बना है। तो अब इन्होंने रिएक्शन करके क्या बना दिया, इस माइनस के साथ ये प्लस, ये भी प्लस में जाएगा, फिर OH फिर टूटेगा, H plus और O minus two में, ये भी इसके साथ जुड़ेगा। जरा ध्यान दो, प्लस के साथ माइनस और माइनस के साथ हमेशा क्या जुड़ता है, प्लस जुड़ता है। तो ध्यान दो बेटा कि यहाँ पर जो MnO2 है वो इस दो, इस ऑक्सीजन के साथ भी, इसके एक ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करेगा, MnO4 बनाएगा, MnO4 minus two K two पर प्लस, तो ये रिएक्शन में आ गया, फॉर्मूला तैयार हो गया, क्या बन गया, K2MnO4। जो बचा आपके पास है, आपके पास हाइड्रोजन एक है और कितने ऑक्सीजन है, दो ऑक्सीजन है, राइट। क्योंकि अपने पास चार ये थे ना, तो अपन क्या बन गया, टू एच टू, राइट। बात समझ में आ गई? तो फटाफट, वैसे इतना तोड़ने जोड़ने की जरूरत तो नहीं है, पर कहते हैं कि आज से ही आदत में लाओ बेटा, जब आप ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि मॉलिक्यूल्स जो होते हैं वो किस प्रकार एटम में जुड़ते हैं। मॉलिक्यूल के अंदर जो एटम्स हैं वो आपस में टूटे हुए किस प्रकार जुड़कर एक मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन देते, कंपाउंड बनाते हैं। बात समझ में आ गई तो फटाफट यस मैम लिख दें, जल्दी जल्दी जल्दी। ओके, चलते हैं आगे। आई आप देखते हैं कि वही रिएक्शन जब अपन ने पोटेशियम मैग्नेट की रिएक्शन अपने को बना लिया है हरे रंग का, तो उसकी रिएक्शन आप किसके साथ कराओ भाई, क्लोरीन द्वारा उसका ऑक्सीकरण करो। तो अपन ने देखा K2MnO4 जो है उसको ऑक्सीकृत किया। अब ये ऑक्सीकृत क्यों बोल रहा है, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, क्लोरीन द्वारा ऑक्सीकरण, यानी क्लोरीन इसका क्या करेगा, ऑक्सीकरण करेगा। ऑक्सीकरण करने का मतलब ये इसको इलेक्ट्रॉन दान करेगा, राइट, हाँ या ना। और यहाँ से पोटेशियम यानी धन विद्युत तत्व को कम करेगा। धन विद्युत तत्व का कम होना, इलेक्ट्रॉन का बढ़ना हमेशा क्या होता है, ऑक्सीकरण होता है। तो यहाँ पर इसने लिख दिया के एम एन ओ फोर और टू के सी एल। क्लियर, बात समझ में आई या नहीं? तो देखो टू के एम एन ओ फोर ये क्या हो गया आपका पोटेशियम परमैंगनेट का निर्माण। क्या है ये K M N O four, potassium, potassium permanganate. Okay, बात समझ में आ गई। सेकंड आगे चलते हैं। पोटेशियम परमैंगनेट जब बन गया तो इसके गुण कैसे होंगे, इस किस प्रवृत्ति को शो करेगा, इसकी क्वालिटीज क्या होंगी, तो एक बार नजर डालो। पहला, पोटेशियम परमैंगनेट धात्विक चमक के साथ गहरे बैंगनी सुई जैसे क्रिस्टल, बहुत सुंदर, मतलब ये इतना सुंदर कलर का होता है बेटा कि जब भी आप इसे पानी में डिसॉल्व करोगे तो एकदम शाइनिंग वाला कलर भी दिखाई देता है। प्रैक्टिकल लैब में जरूर देखना, है ना, अगर नहीं देखा हो तो मुझे बताना, मैं दिखाऊंगी। तो मैं यहाँ पर ही पोटेशियम परमैंगनेट को ला कर दिखाऊंगी, लेकिन उसके लिए पहले आप बताना कमेंट करके कि आपने देखा हुआ है या नहीं, क्योंकि ट्वेल्थ के बच्चे तो अभी तो क्या आ गया, सितंबर अगस्त आ गया ना, अगस्त चल रहा है, तो अगस्त में तो कम से कम आपको इतना पता हो ही जाएगा, लैब में आपको इंट्रोडक्शन करवा ही दिया होगा ले जाकर, है ना। नहीं है तो बोलो सर हमें लेके जाओ लैब में प्रैक्टिकल करवाओ। ओके, तो गहरे बैंगनी रंग की सुई जैसे क्रिस्टल बनते हैं और इसका मेल्टिंग जो पॉइंट होता है वो 523 केल्विन होता है। अगर आप इसे हीट करें, जनरली क्या होता है सर्दियों में, प्रैक्टिकल एक्चुअली फरवरी में ही होते हैं ना, तो उस समय क्या होता है कि ये जल्दी से क्या होता है, ये डिसॉल्व नहीं होता है। किसके अंदर, ये पानी के अंदर डिसॉल्व नहीं होता। तो पानी के अंदर डिसॉल्व नहीं होता तो हम उसे क्या करते हैं, पानी को गर्म करते हैं, गुनगुना करके फिर उसको डिसॉल्व करते हैं। तो क्या होता है कि एकदम वो उसके अंदर डिसॉल्व हो जाओ। सर्दियां हैं तो पानी अगर ठंडा है तो वो कभी भी पूरा घुलता नहीं है, इसी की वजह से टाइट्रेशन जो है वो बहुत ही सॉल्यूशन डाइल्यूट हो जाता है और टाइट्रेशन में जो रीडिंग आती है वो जल्दी आ जाती है, बहुत जल्दी। जब आनी चाहिए अठारह उन्नीस पर, वो आ जाती है आपके किसके ऊपर, दस बारह पे आ जाती है। तो इट्स अ रॉन्ग थिंग। क्यों है ऐसा? अगर आपकी टाइट्रेशन में भी अगर रीडिंग कम आ रही है तो समझ लेना कि पोटेशियम जो क्या है, परमैंगनेट डाइल्यूट कंपाउंड है, राइट। ये नहीं कहते हैं ना कि नई जानकारी है आप बच्चों के लिए, तो कोशिश करो ये सब बातें ध्यान में हो। यह पानी में मध्यम रूप से घुलनशील है, बताया अभी मैंने, और बैंगनी रंग का घोल देता है। हो गया क्लियर? चलूं आगे, आ जाओ। अब ये कह रहा है गर्म करने पर पोटेशियम मैग्नेट पर मैग्नेट मैग्नेट में बदल जाता है, पर मैग्नेट के एम एन ओ फोर किसमें बदल जाता है, के टू एम एन ओ फोर में बदल जाता है और ऑक्सीजन गैस निकल जाती है, राइट। हाँ या ना, बात समझ में आ गई होगी। ऑक्सीजन गैस निकलती है, निकल गई ऑक्सीजन गैस। जब आप क्या करते हैं, पोटेशियम परमैंगनेट को हीट करते हैं, बेटा पता है इसको हीट करते हैं ना तो इसमें से क्या होता है, एकदम गैस रिलीज होना शुरू हो जाती है और एकदम जल के एक ब्लैक कलर का हो जाता है, है ना। इसको चाइना डिस्क के अंदर ही गर्म किया जाता है, वरना ऐसे नॉर्मली या फिर फॉइल पेपर जो होता है उसके ऊपर रखकर गर्म किया जाता है। नॉर्मली गर्म करना संभव नहीं है क्योंकि ये ब्लास्ट भी कर देता है कई बार। चले ओके जी, ओके, आइए। अब कहते हैं कि क्षार के साथ गर्म करने पर पोटेशियम परमैंगनेट मैग्नेट में बदल जाता है। अभी आपने गुणों में पढ़ा कि एक तो ये क्या होता है, चमकीली धात्विक चमक होती है, क्रिस्टल सुई के जैसे क्रिस्टल वाले होते हैं और बैंगनी रंग का होता है, पानी में कम घुलनशील होता है और वहीं पर इसको यदि आप हीट करते हैं तो ऑक्सीजन गैस रिमूव हो जाती है, ठीक है। सेकंड थिंग ये कह रहा है कि अगर आप पोटेशियम परमैंगनेट को क्षार के साथ क्रिया करवा रहे हैं, आप एसिड के साथ भी करवाओ, बेस के साथ भी करवाओ, है ना, जैसे मोहर लवण है तो एसिड बेस रिएक्शन में भी इसको यूज कर सकते हैं आप। एसिड और बेस रिएक्शन टाइट्रेशन की जो होती है उसमें भी आप एक लवण के रूप में इसका यूज कर सकते हैं, ऑक्सीकारक है ये। तो पोटेशियम परमैंगनेट जो होता है वो मैग्नेट में बदल जाता है, यानी कि के एम एन ओ फोर जो है के टू एम एन ओ फोर में बदल जाता है और ऑक्सीजन गैस निकलती है। जो भी अपन ने किया था क्षार के साथ भी रिएक्शन सेम होती है, हाँ या ना। पीछे अपन ने क्या किया था, देखो पीछे अपन ने किया था केवल इसको हीट किया था तब भी ऑक्सीजन गैस निकल रही थी, लेकिन अब अगर आप क्या कर रहे हैं, अगर अब आप क्षार के साथ क्रिया करवा रहे हैं तो भी आपका सिमिलरली क्या बन जाता है, O2 बन जाता है, O2 रिमूव हो जाती है। Clear? It's a very very important, very important, पूछता है एग्जाम में, बहुत बार पूछा है। सेकंड देखो, ऑक्सीकरण एजेंट, ऑक्सीकरण करने वाले, तो ये के एम एन ओ फोर जो है अम्लीय प्रवृत्ति का है और तटस्थ और क्षारीय माध्यम में एक शक्तिशाली ऑक्सीकरण एजेंट के रूप में काम करता है। अम्लीय माध्यम में इसकी अभिक्रिया किस प्रकार होगी? अगर आपने के एम एन ओ फोर लिया और क्षार के साथ रिएक्शन कराई तो आपकी कौन सी गैस, O two गैस। और वहीं पर आपने यदि अम्लीय माध्यम में अभिक्रिया किया तो नवजात ऑक्सीजन का निर्माण होता है। नवजात ऑक्सीजन यानी कि लेबोरेटरी में तुरंत तैयार की जाने वाली ऑक्सीजन। कई बार आप रिएक्शंस करवाऊंगी ना मैं ऑर्गेनिक में, तब मैं बोलूंगी कि यहाँ पर नवजात ऑक्सीजन लिया जा रहा है। इसका मतलब लैब में उसी समय जब आपको जरूरत हो तब तैयार होती है, तो उसे हम नवजात ऑक्सीजन कहते हैं। बात समझ में आई? तो इस प्रकार यदि कोष्टक में ऑक्सीजन लिखा हुआ है तो उसे हम नवजात ऑक्सीजन कहते हैं, राइट। तो K two S O four M N S O four में कन्वर्ट हो जाता है कौन? पोटेशियम परमैंगनेट, राइट। बात समझ में आ गई? तो फटाफट फटाफट जल्दी से उतारेंगे, जल्दी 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 बेटा आ जाइए। अब चलते हैं अपन मैग्नेट और परमैंगनेट आयन की संरचना। It's a very important question और ये टू मार्क्स का आना है, पक्का आता है। मैं कह रही हूँ आज आप नोट कर लो, अगर नहीं आई तो मुझे कमेंट में लिखकर भेज देना कि देखो मैम आपने तो बोला था नहीं। अरे आता ही है, छपा हुआ है वो पेपर में, बस आपकी ही तैयारी में कमी है। आपने यदि आज इसको बनाना सीख लिया, इसका मतलब आपको आ गया। तो पहली संरचना और दोनों में डिफरेंस देखना आप लोग, मैग्नेट और परमैंगनेट, ठीक है। तो मैग्नेट जो होता है M N O four minus two ion tetrahedral संरचना में, टेट्राहाइड्रल मतलब चतुष्क फलकी, इस प्रकार की स्ट्रक्चर होती है टेट्राहाइड्रल की, राइट। देखो ये अभी कह रहा है M N O four minus. आप जनरली बात ये करते हैं कि मैग्नीज होता है वो कितने बंध बना सकता है, मैग्नीज की प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट होती है, राइट। <clears throat> अब यहाँ पर ये दो, दो चार, दो छः, सात, आठ हो गए, तो ये स्ट्रक्चर पॉसिबल नहीं है। सही है, बननी तो यही चाहिए बट ये नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन ठीक है, एक अपन बात कर लें यहाँ पर, अपन यहाँ बात कर लें कि यहाँ पर ऑक्सीजन जुड़ गया, यहाँ पर ऑक्सीजन, यहाँ पर ऑक्सीजन, यहाँ पर, पर ये तो आठ हो गए ना, होने तो सात ही चाहिए, तो यहाँ पर ये नहीं हो सकता, एक माइनस चार्ज आया, लेकिन वो कितना बता रहा है, टू माइनस में, तो इसका मतलब यहाँ भी एक बंद नहीं होगा, माइनस, तो कितने हो गए, माइनस टू हो गए, बोलो हाँ या ना। और क्या हो गई, दो, दो चार, एक पाँच और एक छः, यानी मैग्नीज जो है प्लस टू से कहाँ तक जाता है, प्लस सेवन तक जाता है, राइट बेटा। यस और नो जल्दी बता दो, जल्दी बता दो फटाफट। तो प्लस सेवन तक जाता है, तो यहाँ माइनस टू कर तो स्ट्रक्चर क्या बन गई, M N double bond O double bond O मैं समझा देती हूँ, ठीक है। और टेट्राहाइड्रल मैग्नेट आयन जो कैसे कलर का होता है, ग्रीन कलर का, आपको दिखाई दे रहा है ना, ग्रीन कलर में ही बनाया गया है डायग्राम, तो बात क्लियर हो गई। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। आपको याद इतना ही रखता है कि मैग्नीज जो होता है, मैडम ने बताया था क्या, अभी मैं फिर समझा रही हूँ, मैं फिर से समझा रही हूँ, फिर से देख लेना, अगर नहीं समझ आया तो फिर से बता देना। ये बात आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आना ही है, पक्का आना है, इसमें कोई दोहराए नहीं है, मैं कह रही हूँ। तो यहाँ पर आप देखोगे कि एमएन जो है मैग्नीज की प्लस सेवन तक जाती है, तो दो, दो चार, दो छह और एक सात, सात बना दिए। तो ऑक्सीजन डबल बॉन्डेड ही होता है, एक दो तीन और चार, ठीक है, माइनस। लेकिन हमने तो मैग्नेट पर फॉर्मूला क्या दिया है, माइनस टू, तो आपको वहीं पर तुरंत क्लिक कर जाना चाहिए कि सिंगल बॉन्ड होता तो माइनस चार्ज आता, तो यहाँ पर भी एक बंद नहीं होगा और क्या चार्ज आ गया, माइनस। संरचना रटने की जरूरत ही नहीं है। यस और नो, फटाफट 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 जल्दी से बताएंगे बेटा, चलते हैं आगे। उतार लिया, ओके आइए। दूसरा है आपका M N O four minus, वो क्या थी, M N O four minus two manganate, ये M N O four minus है, है ना। आ जाओ, तो ये है पर मैग्नेट, क्या नाम है भाई इसका, क्या नाम है, पर मैग्नेट। मैग्नेट में क्या होता है, माइनस टू, और परमैग्नेट में क्या होता है, माइनस वन, राइट। आ जाओ, अब अपने पास वही, अपने को तो वही चीज चाहिए, double bond double bond double bond double single bond, पांच सात हो गए, दो दो चार दो छह और एक सात, oxygen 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 oxygen, minus लग गए। यस और नो, हाँ या ना, जल्दी बताओ जल्दी बताओ। आपको केवल मैग्नेट याद रखना है, परमैग्नेट अपने आप आ जाएगा, ठीक है। बात समझ में आई है नहीं? अब आपको ये स्ट्रक्चर क्लियर हो गया। मैडम हम कई बार भूल जाएं तो, अच्छा K two M N O four और के एम एन ओ फोर, ये तो याद है, K two manganate, right, potassium manganate, potassium manganate, और ये पोटेशियम परमैंगनेट। यहां तक कोई दिक्कत नहीं। अच्छा इसको खोलो मैग्नेट को, क्या आएगा, K plus M N O four minus two. इसको खोलो, K plus M N O four केवल माइनस। बोलो हाँ या नहीं? अगर पोटेशियम परमैंगनेट आपको याद है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, मैग्नेट याद है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, बस इतना ध्यान रख लेना, पर मैग्नेट में एक माइनस वन होता है और मैग्नेट में माइनस टू होता है, इसी वजह से तो स्ट्रक्चर क्लियर हो गई। ये भी टेट्राहेड्रल ही है, रिएक्शन में कोई दिक्कत नहीं है। समझ आ गई बात तो फटाफट लाइक कर दो और जल्दी से लिख दो यस मैम, और उतारो। ये आपकी बुक में नहीं समझाया गया है, इस तरह से समझाया ही नहीं गया है, कॉन्सेप्ट केवल बना दिया गया है और ये कह दिया जाता है कि बेटा इनको याद रखना है। मैं आपको कह रही हूँ याद रखने की जरूरत ही नहीं है, आपको चीज समझ आनी चाहिए बस। अगर आपने इस चीज को समझ लिया तो मैं कहूँ जिंदगी भर याद रहेगा। एग्जाम क्यों, ऐसे कई बार आप कितने खुद निकल कर एग्जाम क्रैक करके आप कितने और लोगों को भी समझा सकते हैं, राइट। कोई टीचर भी हर वक्त थोड़ा ना हर चीज याद रख, रख सकता है, नहीं रख सकता है, इसीलिए क्योंकि समझा हुआ है तो इतना अच्छे से हम लोग आपको बता रहे हैं, आप भी ऐसे ही समझिए। ओके चलें आइए आज चलते हैं पोटेशियम डाइक्रोमेट। पहला पोटेशियम परमैंगनेट, जिसे किससे बनाया गया था? पोटेशियम मैग्नेट। सबसे पहले पोटेशियम मैग्नेट बना, फिर पोटेशियम मैग्नेट से क्षार की उपस्थिति में पोटेशियम परमैंगनेट। ठीक बात, समझ में आ गई बात? जल्दी से बता दो, यस मैम लिख दो। ओके आ जाओ, चलते हैं। आओ बच्चों, देखो जी, यह क्रोमियम का सबसे महत्वपूर्ण यौगिक है, K two C R two O seven chromite अयस्क। क्रोमाइट अयस्क, अयस्क क्या होते हैं? खनन द्वारा जो भी अपने को धातुएं प्राप्त हुई हैं उनका अगर अपन अशुद्धियों को देखें और शुद्ध देखें तो कुछ जिनमें क्या होती है, अशुद्धियां ज्यादा होती हैं वो अयस्क होते हैं, राइट है ना? हाँ या ना, जल्दी बताओ। तो अयस्क से तैयार किया जाता है, शुद्ध प्राप्त हो जाता है ये, और इसमें शामिल विभिन्न चरण है। पहला, सोडियम क्रोमेट तैयार करना। सबसे पहले जैसे वहां पर क्या किया था, पोटेशियम मैग्नेट तैयार किया था, वैसे ही यहाँ पर क्या तैयार करेंगे, सोडियम क्रोमेट तैयार करेंगे। आइए, सोडियम क्रोमेट जो है वो कैसे बनता है? चूर्णित जो अयस्क है, आपके पास जो अयस्क था उसे चूर्णित करो, यानी कि एकदम उसको एकदम अच्छे से पीस लो, ठीक है, और उसे हवा की उपस्थिति में यानी ऑक्सीजन की उपस्थिति में सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH के साथ गर्म किया जाता है तो सोडियम क्रोमेट बनता है। क्रोमेट का मतलब होता है CrO4, it's a chromate, right, CrO4 minus two. तो आपके पास क्या था, आयरन क्रोमेट था, Fe plus C R, F E plus two C R O four माइनस टू, ऐसे भी हो सकता है, राइट? यस और नो, जल्दी से बताओ, अच्छे से लिख देते हैं। चले जल्दी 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 बताओ जल्दी। तो अपन ने लिख दिया, अगर यहाँ पर आप सी आर टू ओ फोर लिखते हैं तो अपन लिखेंगे माइनस, क्लियर? चले तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये रिएक्शन जब हो रही है और साथ में Na प्लस होता है, OH माइनस होता है, तो आप देखेंगे कि एक बार चार्ज हटा देना भाई, क्योंकि फिर वैलेंसी मैच नहीं करेगी तो आप सोचोगे कि ये क्या हो गया, है ना। एक बार माइनस इधर plus, okay, Na plus O H minus, सही है। अब ये प्लस के साथ माइनस जुड़ गया और अब अपने पास Fe के साथ में ऑक्सीजन जुड़ गया, ओके, हाइड्रोजन बेचारा अलग रह गया, तो हाइड्रोजन जो है आपके पास ऑक्सीजन है उसके साथ जुड़ जाएगा और किसका निर्माण कर देता है, जल का निर्माण कर देता है। तो Na two C R O four, ये बात समझ में आई या नहीं आई? जल्दी बताओ जल्दी बताओ। तो इसने कहा है ना कि यदि सोडियम किसके साथ जुड़ता है तो यहाँ पर माइनस टू चार्ज आ गया, राइट। तो चलें आगे, फटाफट फटाफट फटाफट, ये प्लस टू ये minus two, valency clear, yes. आगे आ जाओ जल्दी से। तो अपन ने देखा कि ये क्या बन जाता है, K two K C R O four N A, okay, और यहाँ पर F E two O three और यहाँ पर आ जाता है एच टू ओ। अब आप सोच रहे होंगे यहाँ एफ ई क्या है, प्लस थ्री हो गया, यहाँ पर एफ ई प्लस टू में है। अरे ये जब आप कोई रिएक्शन करते हैं किसी धातु के साथ तो वहां पर जो होता है ऑक्सीकरण अपचयन चलता रहता है, यानी इलेक्ट्रॉन का देना लेना, और वैसे भी तो धातुएं हैं, डी Block Elements जो होते हैं वो तो वैसे ही इलेक्ट्रॉन का ट्रांजिशन करते रहते हैं, तो कोई दिक्कत ही नहीं है। बात समझ में आ गई हो तो फटाफट लिख देंगे यस मैम, ओके क्लियर। ये रिएक्शन आपको थोड़ा सा एक दो बार प्रैक्टिस करना पड़ेगा, तभी जाके वो आपको याद होगी। ये मैं इतना तोड़कर इसीलिए बता रही हूँ ताकि मेरे बच्चों को क्लियर हो जाए। चलो आइए, सोडियम क्रोमेट का सोडियम डाइक्रोमेट में रूपांतरण। Sodium chromate Na two C R O four, okay, तो उसका सोडियम डाइक्रोमेट में रूपांतरण। आइए, सोडियम क्रोमेट के घोल को डाइल से उपचारित किया जाता है। सोडियम डाइक्रोमेट Na2Cr2O7 प्राप्त करने के लिए एसिड का यूज करते हैं। और जब आप किसी भी सोडियम क्रोमेट की रिएक्शन किसी भी अम्ल के साथ आप करा रहे हैं तो वो अम्ल जो है उसे ऑक्सीकृत करके क्या बना देता है, सोडियम डाइक्रोमेट। क्या बन जाता है, सोडियम डाइक्रोमेट। यस और नो, जल्दी जल्दी बताओ, फटाफट फटाफट फटाफट, यस और नो। अरे बातें मत करो, मुझे पता है आधे से ज्यादा तो यहाँ बातें करने के लिए टाइम पास हो रहा है। बेटा समय की कीमत को जानो, है ना। और जब तक आप इन चीजों के बारे में सीरियसली नहीं पढ़ोगे तो, तो दिक्कत है फिर, है ना। तो यहाँ पर ध्यान दो, बाद में कर लेना बातें। इस तरफ आगे डॉक्टर इंजीनियर नहीं बनना। अगर कहते हैं ना कि अगर भविष्य अच्छा करना है तो प्रेजेंट को पहले क्या करना पड़ेगा, आपको प्रेजेंट में मेहनत करनी पड़ेगी, संघर्ष करना पड़ेगा, तभी जाके आपका फ्यूचर क्या होगा, सिक्योर होगा। मेहनत वो चीज है जो हाथ में बनी लकीरों को भी क्या कर सकती है, बदल सकती है। तो मेहनत से हर चीज संभव है। तो कोशिश करो कि जितना तुम मेहनत कर सकते हो उतना करो आज प्रेजेंट में, तो फ्यूचर तुम्हारा चमकता हुआ नजर आएगा। ओके, आ जाओ आ जाओ जल्दी चले। तो सोडियम डाइक्रोमेट क्लियर हो गया, बिल्कुल हो गया। अब चलते हैं आगे। अब ये कह रहे हैं जब आपने सोडियम डाइक्रोमेट बना लिया तो अब आप क्या बना सकते हैं, पोटेशियम डाइक्रोमेट बना सकते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। हमने पहले क्या बनाया था वहीं पर सेम पीछे जैसे किया था, इसी में अपने क्या सोडियम क्रोमेट से सोडियम डाइक्रोमेट और सोडियम डाइक्रोमेट से पोटेशियम डाइक्रोमेट बन जाता है। आ जाओ, ये कह रहे हैं कि सोडियम डाइक्रोमेट को फिल्टर किया जाता है। फिल्टर कैसे करते हैं, यानी आपके पास में एक पात्र में सॉल्यूशन है जिसमें सोडियम डाइक्रोमेट भरा हुआ है, Na two C R two O seven, clear, C R two O seven, सही है, सोडियम डाइक्रोमेट। तो ये जो है इसको जब आपने लिया तो ये क्या होगा, एक सॉल्यूशन है। अब आपको क्या करना है, एक फिल्टर पेपर लेना है, एक फिल्टर पेपर लेना है और वो फिल्टर पेपर से इसको छानना है। जैसे ही आप कीप लगाकर उसे छानेंगे तो फिल्टर किया हुआ जो अपने पास सॉल्यूशन आया है वो एसिड के साथ रिएक्शन करेगा और उसके साथ कम घुलनशील होने के कारण सोडियम सल्फेट अलग हो जाता है। फिर गर्म सांद्रित घोल को ठंडा किया जाता है। जब खड़े होने पर सोडियम डाइक्रोमेट के लाल क्रिस्टल अलग हो जाते हैं। सोडियम डाइक्रोमेट के जो क्रिस्टल होते हैं वो अलग हो जाते हैं। फिर पोटेशियम डाइक्रोमेट प्राप्त करने के लिए सोडियम डाइक्रोमेट को गर्म सांद्रित घोल को पोटेशियम क्लोराइड के साथ उपचारित किया जाता है। क्या कहना चाह रहा है, ये कह रहा है कि जब आप पोटेश सोडियम डाइक्रोमेट लेते हैं उसको फिल्टर करोगे, फिल्टर करके थोड़ा उसमें एसिड डालोगे H two S O four, तो वो रिएक्शन करेगा सोडियम के साथ, तो सोडियम Na two S O four, और वही Na two S O four जो है वो पानी में कम घुलनशील है, इसलिए हम रिएक्शन करवाएंगे उसकी एक लवण के साथ जो है आपके पोटेशियम क्लोराइड। उसके साथ यदि आप पोटेशियम डाइक्रोमेट की रिएक्शन कराते हैं तो आपके पास क्या आ जाता है, शुद्ध लाल रंग का क्या प्राप्त हो जाता है? पोटेशियम डाइक्रोमेट। एक्चुअली इसका कलर रेड नहीं, ऑरेंज होता है और इतना शाइनिंग वाला, इतना सुंदर क्रिस्टल होता है, मैं कहूँ इतना नीडल जैसे क्रिस्टल होते हैं इसके, इतना प्यारा कलर होता है। जैसे आप इसका सॉल्यूशन बनाते हैं ना, सॉल्यूशन एकदम ऑरेंज, रसना नहीं होता पीने वाला, एकदम वही है रस, उसके अंदर थोड़ा थोड़ा केमिकल जो होता है इसी के डाले जाते हैं। तो वो सिमिलरली रसना के अंदर जो होता है, या फिर यूं कहूँ कि जो अपने पास ऑरेंज कलर के जो भी होते हैं उनमें क्या पाया जाता है, पोटेशियम डाइक्रोमेट। चावल को पीला करते नहीं है, करते हैं ना, तो उसमें हल्दी डालते हैं कुछ लोग, लेकिन कुछ लोग कलर डालते हैं। मम्मी लाती है ना एक डब्बी के अंदर कि कलर है जिससे कि चावल येलो हो जाएंगे, ऑरेंज हो जाते हैं, है ना। तो वही चीज यहाँ पर बताई गई है। तो वहां पर उस कलर में क्या होता है, पोटेशियम डाइक्रोमेट होता है। ओके, बात समझ में आ गई? तो फटाफट यस मैम लिख दो, लाइक कर दो जल्दी से, जल्दी जल्दी जल्दी, और शेयर करो, है ना। इसके बाद इनके क्वेश्चंस हैं जिनके आंसर आपको ही करने हैं। देखें आप कितना ध्यान से पढ़ रहे हैं, भी चेक हो जाएगा। जो आंसर देगा वो तो पढ़ रहा है, जो आंसर नहीं देगा वो ध्यान से नहीं पढ़ रहा है। इसका मतलब ध्यान दो बेटे, समय चला जाएगा, बातें रह जाएगी। आ जाओ, अब जो आपका पोटेशियम डाइक्रोमेट बना है उसका गुण, पोटेशियम डाइक्रोमेट कैसे बनता है? पहले सबसे पहले तो सोडियम क्रोमेट, सोडियम क्रोमेट को सोडियम डाइक्रोमेट और सोडियम डाइक्रोमेट को छान कर एसिड के साथ रिएक्शन, फिर KCl के साथ रिएक्शन करके क्या बनाया जाता है, पोटेशियम डाइक्रोमेट बनाया जाता है। ओके, आ जाओ गुणों पर चलते हैं। सबसे पहले यह नारंगी रंग का क्रिस्टल होता है, अभी मैंने बताया ना, इसका गलनांक 670 केल्विन होता है। गर्म पानी में घुलनशील है लेकिन ठंडे पानी में मध्यम घुलनशील है। पता है, एक आपका प्रैक्टिकल होगा ना तब बोलेंगे, एग्जामिनर्स कहते हैं कि पोटेशियम डाइक्रोमेट वाला टाइट्रेशन करो आप एसिड बेस है ऑक्सीडेशन रिडक्शन में, तो वहां पर आपका जब सॉल्यूशन बन रहा है तो वो कहते हैं कि ये ठंडे पानी में घुल जाता है, क्या ये टॉपिक आपकी थ्योरी में है? तो हम तो यूं सोचने लग जाते हैं कि है क्या ये टॉपिक, हमें तो पता ही नहीं है, था क्या, हमने तो पढ़ा ही नहीं है। अरे है, आप d और f ब्लॉक में ही तो पढ़ के आए हो, याद है ना? तो बोलना हाँ है, थ्योरी का प्रैक्टिकल से कनेक्शन है, इसीलिए तो, तो हमने वहां बताना है उनको कि क्या नहीं होता, ये ठंडे पानी में कम घुलनशील है, वहीं पर अगर पानी थोड़ा सा गुनगुना कर दिया जाए, गर्म कर दिया जाए तो वहां घुलनशील है, राइट, ध्यान रखना। तो गर्म करने पर ये विघटित होकर पोटेशियम क्रोमेट और क्रोमिक ऑक्साइड देता है। Chromic oxide C R two O three और potassium chromate K two C R O four. Sodium chromate का फॉर्मूला भी तो यही था, यस और नो, हाँ या ना, जल्दी बोलो फटाफट, कमेंट में लिख दो जल्दी से यस मैम।
आओ भाई, अगला है क्रोमिल क्लोराइड परीक्षण। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आता है। क्रोमिल क्लोराइड परीक्षण क्या है, एग्जाम में पूछते हैं क्या है। धातु क्लोराइड, धातु क्लोराइड NaCl, KCl, yes और नो, के मिश्रण को जब K2Cr2O7 और सांद्र के साथ गर्म किया जाता है तो H2SO4 acid chromyl chloride का नारंगी लाल धुआं बनता है। क्रोमिल क्लोराइड जो परीक्षण है उसमें आप किसी भी क्लोरीन युक्त धातु को ले लें, ले ली और उसके साथ में कंसंट्रेट H2SO4 ले लें, यानी आपको एक क्या लेना है, टेस्ट ट्यूब लेनी है जिसके अंदर आपको कोई ना कोई धातु क्लोराइड लेना है। धातु क्लोराइड ले लिया और उसके अंदर कंसंट्रेट, कंसंट्रेट यानी सांद्र क्या डाल दो, H2SO4। डालना नहीं है, ड्रॉप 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 करके डालना है, ठीक है। इसके ऊपर ये आपका धातु लवण है। अब इसके ऊपर आपको क्या डालना है, कंसंट्रेट H2SO4। जैसे ही आप क्या करोगे, कंसंट्रेट H2SO4 डालोगे तो आप देखते हो, देखो लिखा ना, मिश्रण को K2Cr2O7 और सांद्र H2SO4 के साथ गेम है, यानी इसके अंदर धातु क्लोराइड है और साथ में क्या है, K2Cr2O7 नारंगी रंग का ले लिया। अब ये सब इसके अंदर मिला करके इसके अंदर जब इसे H2SO4 डालते हैं और थोड़ा सा इसको हीट करते हैं तो आप देखते हैं कि यहाँ से एकदम रेड ऑरेंज मिक्स कलर की क्या निकलता है, धुआं निकलने शुरू कर देता है। तो वही आपका क्या होता है, क्या हो जाता है, एसिड के साथ रिएक्शन करके क्रोमाइल क्लोराइड का, किसका निकलता है, क्रोमाइल क्लोराइड का। क्रोमाइल क्लोराइड का फॉर्मूला क्या होता है, CrO2Cl2 का धुआं निकलना शुरू हो जाता है। तो आपको कई बार पूछा जाता है एग्जाम में कि जब K2Cr2O7 की रिएक्शन किसके साथ, एसिड के साथ रिएक्शन होती है और जब धातु क्लोराइड के साथ रिएक्शन करता है तो क्या बनाता है, क्रोमिल क्लोराइड बनाता है, जो नारंगी या फिर रेड कलर का धुआं उत्सर्जित करते हुए प्रतीत होता है। क्लियर? जल्दी से जल्दी फटाफट जल्दी उतारो जल्दी। ये रिएक्शंस आप अगर ऐसे पढ़ोगे तभी याद होगी, वरना पॉसिबल नहीं है। जल्दी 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 जल्दी, ओके चलो जल्दी बताओ जल्दी, आओ जी आओ। अब चलते हैं, ये तो इरेज कर देती हूँ, अब आ जाओ। अब ये कह रहा है अच्छा हो गया। अब आता है H2O2 के साथ क्रिया। H2O2 के साथ क्रिया क्या? H2O2 के साथ जब रिएक्शन की जा रही है तो किसकी रिएक्शन? K2Cr2O7 की रिएक्शन। तो ये क्या कहता है? डाइक्रोमेट, पोटेशियम डाइक्रोमेट आयनों का अम्लीकृत घोल में, ये लवण के साथ में एसिड रिएक्शन हो गई। अब अम्लीकृत घोल के साथ में गठन के कारण H2O2 के साथ गहरे नीले रंग का निर्माण करता है। वहां पर कैसा रंग का? नारंगी लाल, और यहाँ पर कैसा? नीले रंग का। क्या है अलग? यहाँ पर धातु क्लोरीन और एसिड है, एसिड तो इसमें भी है। यहाँ पर क्या है? धातु क्लोराइड, हाँ या ना? और यहाँ पर क्या है? क्रोमेट का किसके साथ? H2O2 के साथ जब रिएक्शन होती है तो क्या बनता है? CrO5, जिसका कलर कैसा होता है? नीले रंग का होता है। यस और नो, जल्दी बता दो फटाफट फटाफट फटाफट। K2Cr2 कैसे रंग का होता है? नारंगी, हाँ या ना? वहीं पर यदि आप K H S O four, sodium H S O four और यहाँ पर या बात करें C R O two C L two, वहीं पर सी आर ओ फाइव की बात करें तो ये तो होता है कैसा? नारंगी लाल, ठीक है, और वो कैसा होता है? नीला रंग का। क्लियर? बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दो यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी, थोड़ा थोड़ा सजग हो जाओ, जागो मोहन प्यारे जागो। चलो आगे आ जाओ। K two C R two O seven का उपयोग, गुण देख लिए, अब यूजेस देख लेते हैं। लोह लवण, आयोडाइड और सल्फाइड के आयतन अवकलन के लिए, यानी कि इनको चेंज करने के लिए इसका यूज किया जाता है। क्रोमिक यौगिक जैसे क्रोम फिटकरी, क्रोम पीला आदि की तैयारी के लिए इसका यूज किया जाता है। चमड़ा उद्योग में भी इसका यूज किया जाता है। ऑक्सीकारक एजेंट के रूप में भी इनका उपयोग किया जाता है। के एम एन ओ फोर का भी ऑक्सीकारक के रूप में यूज करते हैं ना, ऑक्सीकरण एजेंट के रूप में, तो के टू सी आर टू ये प्रबलतम ऑक्सीकारक होते हैं। क्या होते हैं? प्रबलतम ऑक्सीकारक होते हैं। बात समझ में आ गई? यस और नो जल्दी से बता दो और इसको उतार लो भाई। चलते हैं आगे। क्रोमेट और डाइक्रोमेट आयन की संरचना सबसे इंपॉर्टेंट। वहां संरचना चतुष्फलकीय की थी, हाँ या ना? M N O four minus, M N O four minus two, M N O four minus two potassium manganate, M N O four minus potassium permanganate. Clear? उनकी संरचना चतुष्फलकीय थी। अब अपन देखते हैं क्रोमेट और डाइक्रोमेट की संरचना। आ जाओ फटाफट। सबसे पहले C R O four minus two ion tetrahedral संरचना है। क्रोमेट आयन की स्ट्रक्चर किसकी?
Chromate, chromium, right. Chromium कितनी स्ट्रक्चर शो करता है, प्लस फोर तक जाती है ऑक्सीडेशन स्टेट, और ये चार बंद बना सकता है, टेट्राहेड्रल है, चार बंद इसने आराम से बना दिए हैं। अब जब आप इसके ऊपर माइनस टू लगा रहे हैं तो आप देखते हैं C R O O O O, okay. अब यहाँ पर double bond, double bond, minus और माइनस, राइट, यस और नो, जल्दी। लेकिन ये रिएक्शन जो है दो आपस में जुड़कर बनाएगा, राइट। ये सात तो नहीं बना सकता, बंद नहीं बना सकता, इसके बाद इतने डी कक्षक में आ, खाली ही नहीं है तो कैसे बनाएगा, राइट। चलूं आगे, तो ये बात तो समझ में आ गई। अब चलते हैं C R O four minus two ion की संरचना। तो ये देखो, ये देखो क्या कर रहा है ये, यहाँ पर दो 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 चार पाँच छह और ये बंद, ये क्या है, K two C R two O seven की स्ट्रक्चर है, राइट, जो कि आपको पता होनी चाहिए, पूछा जाता है एग्जाम में। It's a very very important, very very important, ये एग्जाम में आता ही है क्वेश्चन, ओके। इससे भी इंपॉर्टेंट तो वो है ही परमैग्नेट और मैग्नेट, लेकिन ये भी इंपॉर्टेंट है, राइट। इसको उतार लो भाई, जल्दी से उतार लो। इसमें कोई वो तो है नहीं, चतुष्फलकीय दिखाई दे ही रहा है। इसमें बॉन्ड लेंथ जो है वो 126 डिग्री हो रही है, तो एंगल जो है और लेंथ जो है 179 पिकोमीटर हो रही है। एंगल जो है वो 109 डिग्री 28 डैश जो होता है चतुष्फलकीय में, वो क्या हो रहा है, घट रहा है कि बढ़ रहा है, बॉन्ड एंगल बढ़ रहा है, क्योंकि इसमें ऑक्सीजन पर लॉन पेयर जो है उसकी वजह से प्रतिकर्षण हो जाता है और इस तरफ बॉन्ड लेंथ जो होता है, बॉन्ड एंगल जो होता है वो बढ़ जाता है। क्लियर? चलूं आगे, जल्दी से जल्दी देखो फटाफट फटाफट फटाफट। क्या कह रहा है, आयन दो टेट्राहाइड्रल कोने पर एक ऑक्सीजन परमाणु साझा करता है, तो हमें पता ही है टेट्राहाइड्रल कॉर्नर जो होता है उस पर एक ऑक्सीजन क्या कर रहा है, साझा कर रहा है, कर रहा है ना साझा, ठीक है, कोई इश्यू नहीं है। आ जाओ भाई, जल्दी से उतार लिया, आ जाओ। अब आ जाता है, ये तो टॉपिक क्लियर हो गए, यौगिक क्लियर हो गए। मेनली अपन ने पोटेशियम परमैंगनेट और मैग्नेट, पोटेशियम डाइक्रोमेट के बारे में स्टडी किया। अब अपन देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला प्रश्न कहता है डी ब्लॉक तत्व कौन सा है, इनमें से कौन सा तत्व डी ब्लॉक का है। जल्दी कमेंट में आंसर करो, जिसने सही आंसर कर दिया वो आज का क्या है, हीरो है, बिल्कुल है। और सारी जो लड़कियां हैं, जिसने भी, कोई भी लड़की जिसने पहले आंसर कर दिया वो हमारी राजकुमारी है भाई, बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, लड़कियां सब राजकुमारियां होती हैं और लड़के राजा ही होते हैं भाई, हाँ या ना, अरे लाडले बच्चे हैं भाई। फटाफट बताओ जल्दी, आज के कौन है winner? Very good, right answer is B. Clear? जल्दी बताओ। ओके जी, ओके। सेकंड, सोना धातु का ऑक्सीकरण संख्या। ऑक्सीकरण संख्या हमेशा किसमें होती है? माइनस में कि प्लस में, या होती ही नहीं है? अरे बता दो, कमेंट में बताओ जल्दी, प्लस में होती है कि माइनस में होती है? जल्दी बताओ जल्दी। वेरी गुड, प्लस में होती है। और कितनी होती है? एयू की हमेशा कितनी होती है? प्लस वन, राइट। ओके आ जाओ, तो देखते ही आंसर आ जाना चाहिए। तनु एवं अल्प क्षारीय के एम एन ओ फोर के घोल को कहा जाता है क्या? फेनॉट अभिकर्मक, ल्यूकास, बेयर और टॉलन अभिकर्मक। जल्दी बताओ। ए जी टू ओ टॉलन अभिकर्मक होता है, है ना? होता है कि नहीं होता है? ये, ये आपके सिलेबस में इसलिए बता रही हूँ। ल्यूकास अभिकर्मक क्या होता है? Z N C L two, yes और नो, एच सी एल के साथ में, यस और नो। और बेयर अभिकर्मक, तो ये तो अभी आपके सिलेबस में है ही नहीं, तो ध्यान भी नहीं रखना है, जितना है वही, इसीलिए डिस्ट्रैक्ट नहीं कर रही हूँ। तो क्या है? अल्प के एम एन ओ का जो विलयन होता है उसे क्या कहते हैं? बेयर अभिकर्मक कहते हैं। क्लियर? बात समझ में आ गई? जल्दी जल्दी ये याद रखना दोनों, इसीलिए बताया मैंने, ये एग्जाम में आते हैं, बहुत बार प्रैक्टिकल में भी पूछा जाता है कि फॉर्मूला क्या होता है, इसीलिए बताए हैं। जल्दी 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 बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी, यस और नो। ओके चले आओ सेकंड, किसी संक्रमण तत्व एक्स की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री है, यानी उसे तीन इलेक्ट्रॉन दान कर दिए हैं। अवस्था में विन्यास थ्री डी फोर है। अब इसका विन्यास हो गया थ्री डी फोर। बताओ कौन सा तत्व है, उसके परमाणु संख्या बताओ, जल्दी ही बताओ, ये तो पता होना चाहिए। मैंने डी ब्लॉक के तत्व बता दिए, याद किए कि नहीं? अरे कर लो भाई, किसका इंतजार कर रहे हो, किसको बुलाना है? वो महाराज जी को बुल-, बुला कर कि मुहूर्त वोहर्त निकलवाएं, तब जाके आप समझेंगे कि हाँ अब मुहूर्त निकाल दिया है पंडित जी ने, आज से पढ़ना शुरू करें। ऐसा कभी दिन नहीं आएगा बेटा, हर दिन अच्छा होता है, हर दिन मुहूर्त होता है, पढ़ने वाला चाहिए होता है, राइट। अच्छा पढ़ना शुरू कर दो बेटे। तो डी थ्री डी फोर कहाँ पर आएगा? अच्छा डी ब्लॉक में क्या होता है? Twenty one, twenty two, twenty three, twenty four, twenty five, six U. तो डी वन होता है, डी टू होता है, डी थ्री होता है, डी फोर होता है और डी फाइव, ठीक है। डी फाइव के साथ में एस के अंदर दो भी तो होते हैं, यस और नो। जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, फटाफट बताओ। तो कितने हो गए? ये क्या हो गए? तीन और पाँच छह सात, इसमें से तीन चले गए, तीन इलेक्ट्रॉन निकाल दो, कितने बचे? पाँच छह सात में से तीन गए, कितने बचे? चार तो बचे, तो थ्री डी फोर किसका होगा? ट्वेंटी। इस तरह निकालो मेरे राजा बच्चों, अरे थोड़ा होशियार हो जाओ लाला, नहीं तो समझ नहीं आएगा मेरे गोपालों, तो लगेगा क्या कर रहे हैं हम। जितना कॉन्सेप्ट को बारीकी से समझोगे, मैं कहती हूँ ऐसा कोई प्रश्न नहीं जो आपको आ नहीं सकता। आंतरिक संक्रमण तत्व, बेटा आंतरिक संक्रमण तत्व का क्या मतलब होता है, जल्दी बताओ। आंतरिक संक्रमण तत्व याद है अपन ने डी ब्लॉक पढ़ा था और डी ब्लॉक में अपन ने देखा था कि ये है अपना एन और ये है अपना एन माइनस वन, जिसमें इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं और उन्हें हम कहते हैं संक्रमण तत्व, क्योंकि ये डी जो कक्षक है, ये डी कक्षक क्या करता है, इलेक्ट्रॉनों का ट्रांजिशन डी में ही करता रहता है, क्योंकि इसके पास रिक्त डी कक्षक होता है। लेकिन इसी के अंदर की बात करें तो वो हो जाता है एन माइनस टू, यानी कि आंतरिक हो जाता है, अंदर से भी अंदर, राइट। इसीलिए इन्हें ये हो गया संक्रमण, और संक्रमण तत्वों के अंदर वाला कोश है तो क्या कहलाएंगे, आंतरिक संक्रमण तत्व। बात क्लियर हो गई। मैं कहती हूं कि अगर कोई भी टीचर टॉपिक को ही डिस्क्राइब कर दे तो मेरे बच्चों को कभी दिक्कत आएगी ही नहीं, राइट बच्चों? हाँ या ना, बराबर बताओ, सही है ना? टॉपिक पढ़ने से पहले टॉपिक का यदि अर्थ जान लें तो टॉपिक तो आया हुआ ही है फिर, राइट। तो फटाफट, तो अब बात समझ में आ गई। तो अंदर से भी अंदर कौन सा कक्ष होगा भाई, एफ ही तो होगा, यस और नो, है ना। अपन देखते हैं, पता है क्या अपन लिखते हैं, वन एस है ना, टू पी, थ्री डी और फोर एफ, है ना। ये अंदर की ओर ही तो जा रहे हैं, एस बाहर, फिर पी, फिर डी, फिर एफ। तो ये अंदर की तरफ जब आप जाते हैं तो उसे अपन कहते हैं आंतरिक, और संक्रमण का मतलब होता है अपने ही कक्षकों में इलेक्ट्रॉनों का ट्रांजिशन करना, तो कहलाया आंतरिक संक्रमण तत्व। क्लियर, बात समझ में आ गई? तो फटाफट जल्दी से लाइक कर दें और देखो भाई क्या कह रहा है ये। ये कह रहे हैं आप ब्लॉक में दो श्रृंखलाएं होती हैं जी, जिन्हें लेंथेनॉइड और एक्टिनॉइड कहते हैं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आपको मैं अभी दिखाऊंगी सारणी में भी कि अपन देखते हैं कि अपने पास ऐसी अगर आवर्त सारणी है तो उस आवर्त सारणी में डी कक्षक में चार ब्लॉक होते हैं, याद है, three D, four D, five D और सिक्स डी। तो ये five D lanthanum, six D actinium, right. तो लेंथेनम के बाद आने वाले तत्वों को लेंथेनॉइड, एक्टिनम के बाद आने वाले तत्वों को बेटा क्या कहा जाता है, एक्टिनॉइड तत्व कहा जाता है। बात समझ में आ गई? तो फटाफट जल्दी से यस मैम लिख दो। फिर ये कहते हैं आमतौर पर लेंथेनॉइड किसी भी चर्चा में शामिल किया जाता है जिसके लिए सामान्य प्रतीक एल एन है। एक्चुअली लेंथेनॉइड एल ए होता है, लेंथेनम, अब इन्हें, इन पूरे चौदह तत्वों को, लेंथेनॉइड जो होता है वो f ब्लॉक का सीरीज है, तो f ब्लॉक जो होता है उसमें अधिकतम चौदह इलेक्ट्रॉन भरे जा सकते हैं, इसीलिए कहा गया कि इसमें तत्व भी कितने रखे गए हैं, चौदह तत्व रखे गए हैं। और ये चौदह तत्वों का समूह जो है उन्हें लेंथेनॉइड्स कहते हैं, जिसे एल एन द्वारा प्रदर्शित करते हैं। बच्चों यदि केवल एल ए है इसका मतलब ये लेंथेनम है, और अगर एल एन है तो यानी ये चौदह समूहों का, चौदह तत्वों का समाहार है, समूह है, इसीलिए कहा जाता है लेंथेनॉइड्स। बात समझ में आई सभी बच्चों को? जल्दी से जल्दी बताओ, जल्दी से जल्दी। क्लियर हो गया? ओके। ऐसे ही एक्टिनॉइड्स में भी क्या है, ए सी दिया गया है तो किया जाता है। इसी प्रकार एक्टिनॉइड की चर्चा में श्रृंखला का निर्माण करने वाले चौदह तत्वों को क्या कहता है, एक्टिनियम कहा जाता है। क्लियर बेटा, बात समझ आ गई? तो फटाफट फटाफट जल्दी से क्या कर दो, जल्दी से लाइक कर दो और कमेंट में लिख दो यस मैम। ध्यान केवल यहीं पर हो और कहीं नहीं। ओके, क्लियर हो गई बात? आ जाइए जी, आ जाइए, फटाफट उतार लेना। देखो बेटा मैं जितना जितना बता रही हूँ, आगे चलो। लेंथेनॉइड किसी भी श्रृंखला में सामान्य संक्रमण तत्वों के सदस्यों की तुलना में एक दूसरे से अधिक मिलते जुलते हैं। यानी कि लेंथेनॉइड किसी भी श्रृंखला में सामान्य संक्रमण तत्वों से के सदस्यों की तुलना में, यानी कि अपने तत्व हैं उसके पास और डी ब्लॉक के तत्व भी हैं, राइट। यानी कि खुद के जो चौदह तत्व हैं वो तो लेंथेनॉइड्स f ब्लॉक है ही, वो रखे कहाँ गए हैं, डी ब्लॉक के अंदर। यानी कि डी ब्लॉक के तत्वों के साथ भी उनकी आपस में क्या है, थोड़ी बहुत समानताएं मिलती जुलती है। उन्हें बाहर तो निकाला गया लेकिन कुछ चीजें उनकी वहां भी सिमिलरिटी शो करती है, ठीक है। तो ये कह रहे हैं कि उनके पास केवल एक स्थिर ऑक्सीकरण अवस्था है और उनका रसायन अन्यथा समान तत्वों की श्रृंखला के साथ छोटे आकार की परमाणु चार्ज के प्रभाव की जांच करने का एक उत्कृष्ट अवसर प्रदान करता है। यानी कि जिस प्रकार अपन बात करें किनकी, अपन बात करते हैं अपने डी ब्लॉक के तत्वों की, तो वहाँ क्या होता है, ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो चेंज होती रहती है, होती रहती है ना। तो वहां पर अपन ने देखा कि यहाँ जो होगी यहाँ भी चेंज होती रहेगी, लेकिन फिर भी डी ब्लॉक में भी तत्वों को जैसे कि मैग्नीज प्लस सेवन भी दे सकता है, आयरन प्लस थ्री भी देता है, प्लस टू भी देता है, तो वेरिएशन होने के बाद भी स्टेबल ऑक्सीडेशन स्टेट है। वैसे ही इन लेंथेनॉइड में भी वेरिएशन होने के साथ साथ स्टेबल ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री होती है, जैसे वहां पर प्लस टू, यहाँ पर प्लस थ्री होती है, राइट। बात समझ में आई? तभी तो कह रहे हैं कि इस प्रकार बदलकर उत्कृष्ट अवसर प्रदान कर सकते हैं।
लिखी हुई चीजें ठीक है, नोट्स में भी आप उतार लेंगे, ठीक है, लेकिन लिखी हुई चीज का अर्थ क्या है जब तक वो समझ नहीं आया तब तक तो कोई मतलब ही नहीं है। ये केवल और केवल शब्द है, इनका कोई मूल्य नहीं। अगर इनका अर्थ समझ में आया तभी ये मूल्यवान है। ओके, चलें तो बात समझ में आ गई बेटा, चलते हैं आगे। अब देखते हैं अपन थोड़ा सा लेंथेनॉइड जो तत्व हैं उनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसे होता है, जरा एक नजर डाल देते हैं। अपन देखते हैं कि इन तत्वों के परमाणुओं का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, जैसे वहां पर अपन ने क्या देखा था, N minus one D one two ten, हाँ या ना, और एन एस टू, वैसे ही यहाँ पर आएगा क्या, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आएगा six S two five D zero या four F one two fourteen. बात समझ में आ गई, वन, जीरो या वन, ये वन वहां आ गया तो देख लेना, ठीक है। बात समझ में आ गई, मैं यहाँ लिख देती हूँ six S two five D zero और वन और four F one two fourteen. बेटा पता है क्या होगा, सिक्स एस में इलेक्ट्रॉन हमेशा भरे जाएंगे, d में जीरो या एक ही रहेंगे, और इलेक्ट्रॉन किस में भरे जाएंगे, f में, यानी कि बाह्यतम कक्ष में तो होगा ही, फिर आंतरिक संक्रमण तत्व और आंतरिक संक्रमण तत्व में, यानी कि अब इलेक्ट्रॉन जो है वो पहले किस में भरा जाएगा, पहले भरा जाएगा। अब आपका जो इलेक्ट्रॉन है वो फोर एफ में आएगा, इसीलिए इन्हें क्या कहा जाता है, f ब्लॉक के तत्व कहा जाता है। बात समझ में आ गई होगी, बात क्लियर भी हो गई होगी, राइट। f ब्लॉक के तत्व इसीलिए कहा जाता है क्योंकि इनमें अंतिम इलेक्ट्रॉन f सीरीज में भरा जा रहा है। आइए जी, लेंथेनॉइड तत्व दिखाई दे रहे हैं सभी को, जरा ध्यान दो। Lanthanum, cerium, praseodymium, neodymium, promethium, samarium, europium, gadolinium, terbium, dysprosium, holmium, erbium, thulium, ytterbium और ल्यूटेटियम। ओके, बात समझ में आई। तो ये जो तत्व आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं, ये जो तत्व हैं, ये जो तत्व हैं बेटा, इन तत्वों में आप देख रहे होंगे सिंबल्स तो ठीक है, और इनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास फाइव डी, देखो f आ गया, लेंथेनम जो है उसमें d है, इसीलिए इसे d ब्लॉक में ही रखा गया है। इसके बाद जो तत्व हैं गुण एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, लेंथेनम के बाद जो चौदह तत्व आते हैं वो तत्व कहलाते हैं लेंथेनॉइड्स। क्लियर। अब इनके अंदर क्योंकि F आ गया है इसलिए ये f ब्लॉक के तत्व हैं, राइट। लेंथेनम के बाद इसीलिए बोलते हैं, राइट, ये चौदह तत्व। अब इनमें देखेंगे आप F में इनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दिखाई दे रहा है। Zero one two three four five six seven eight fourteen तक, कोई दिक्कत ही नहीं है, क्लियर है। अब यहाँ पर ये कह रहे हैं कि इनकी स्टेबल ऑक्सीडेशन स्टेट जो होती है वो होती है प्लस थ्री, और उसके बाद में ये वेरिएशन देता है, टू भी कर सकता है और फोर में भी जा सकता है। तो क्वेश्चन आता है कि प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट जो दिखाते हैं उन तत्वों का नाम बताइए। तो देखो ये, राइट। अब आप में से कई बच्चे ये सोच रहे होंगे कि प्लस फोर क्यों, प्लस टू भी क्यों। आपको मैंने पहले भी बताया है, आज मैं फिर बता रही हूँ कि बेटा कोई भी तत्व अपने स्थायित्व को प्राप्त करना चाहता है, वो स्टेबिलिटी चाहता है, वो स्थिरता चाहता है। अगर वो स्थिर हो रहा है इलेक्ट्रॉन देकर तो वो देगा, बेशक देगा। अगर वो स्थिर हो रहा है इलेक्ट्रॉन लेकर तो वो बेशक इलेक्ट्रॉन लेने की कोशिश करेगा। अगर वह प्लस टू यानी थ्री से टू में आ रहा है, यानी इलेक्ट्रॉन लेकर के स्थिर होना चाहता है, तभी टू दिखा रहा है, राइट। देखो टू दिखा रहे हैं, सभी टू दिखा रहे हैं। अब थ्री भी दिखा रहे हैं, लेकिन फोर जो है केवल कितने दिखा रहे हैं, एक तो दिखा रहा है आपका, चलो मैं कलर चेंज कर लेती हूँ ताकि मेरे बच्चों को क्या हो, कोई दिक्कत ना हो। तो आपके पास प्लस फोर वाले हैं क्या, सीरियम, प्रोसोडियम और नियोडाइमियम, ये तीनों जो है वो क्या दिखाएंगे, plus four oxidation state. Plus two भी दिखाएंगे, प्लस थ्री भी, पर प्लस फोर भी दिखाएंगे, राइट। अब कौन से हैं आपके पास, साथ ही आपके पास आता है कौन से तत्व इसमें बताया गया है, क्या एफ सेवन जिसके अंदर आता है, ये जो सीरीज है आपकी कौन सी है, ये टर्बियम। बात समझ में आई, यानी एक तो ये भी और दूसरा इसके नीचे ये भी, राइट। यानी कि ये दोनों तत्व क्या होते हैं, प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट में क्या करते हैं। अब देखो ये अर्धपूरित है, ये अर्धपूरित के निकट है, और ये क्या है, रिक्त एफ कक्षक जो है, यानी कि स्टेबिलिटी जो है इनकी रिक्त कक्षक करने की ज्यादा रहेगी, इसलिए ये प्लस फोर में भी एग्जिस्ट कर जाते हैं। तो आपको क्वेश्चन कंफर्म कंफर्म आता है, जरा ध्यान से इनको याद करना कि प्लस फोर में कौन कौन से आते हैं, सीरियम, प्रोसोडाइमियम और नियोडाइमियम, टर्बियम और डिस्पर्सियम। क्लियर? ये पांच वो तत्व हैं जो प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट प्रदर्शित करते हैं, पर कंफर्म क्वेश्चन आता है। क्लियर? बात समझ में आ गई राजा बच्चों? तो फटाफट जल्दी से यस मैम लिख दो। मैं अभी क्वेश्चंस भी पूछूंगी तो पता होना चाहिए। ओके चले, ओके। सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास तो पता हो ही गया आप सबको, कोई दिक्कत है भी नहीं इसमें। चलिए आइए, अब आता है परमाणु आकार और आयनिक आकार। परमाणु आकार और आयनिक आकार का क्या मतलब है? परमाणु आकार क्या होता है बेटा? कोई भी उदासीन परमाणु है, उसकी नाभिक से बाह्यतम कोश के बीच की दूरी, या कहूँ परमाणु क्रमांक जितना ज्यादा आकार उतना बड़ा, परमाणु क्रमांक जितना कम आकार उतना छोटा। शायद ऐसे भी लिख सकते हैं हम, आयनिक आकार का मतलब होता है जब कोई परमाणु इलेक्ट्रॉन ले लेता है या दे देता है। चलो मैं बता देती हूँ, जैसे ये है आपके पास परमाणु क्रमांक बढ़ेगा, राइट। तो यहाँ पर जैसे अपने पास 58 है, 59 है, 60 है, 61 है, परमाणु क्रमांक बढ़ रहे हैं, जल्दी बताओ बढ़ रहे हैं? बढ़ रहे हैं तो आकार बढ़ रहा है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। उसके बाद अपन देखते हैं कि आयनिक आकार, अब यही यदि आयनित हो जाए, यदि ये इलेक्ट्रॉन या तो ग्रहण कर ले या फिर दान कर दे, राइट, इलेक्ट्रॉन दान भी कर सकते हैं, तो उनके आकार में जो चेंज आता है, है ना, जो परिवर्तन अब होता है, तो वो परिवर्तन कहलाता है, क्या कहलाता है आपका आयनिक आकार। आयन में जब ये बदल जाते हैं इलेक्ट्रॉन लेने और देने से, तो वो हो जाता है आयनिक आकार में परिवर्तन। और नॉर्मल जो आपका परमाणु उदासीन है उसका आकार जो है वो उसके परमाणु क्रमांक पर निर्भर करता है, जो बढ़ने पर बढ़ाई देता है। क्लियर बात समझ में आ गई? तो फटाफट जल्दी से उतारेंगे ताकि बात आपको क्लियर हो जाए। अब चलते हैं हम आगे, थोड़ी सी परिभाषा चेक कर लें। और ये कह रहा है कि लेंथेनम से ल्यूटेशियम तक, ल्यूटेटियम तक आकार में कमी लेंथेनॉइड के रसायन विज्ञान में एक अनूठी विशेषता है। यानी कि अपन तो वैसे जानते ही हैं, मैंने डी ब्लॉक में भी बताया है आपको, इलेवेंथ क्लास में भी पढ़ाया गया है कि बाएं से दाएं जाने पर आकार में कमी आती है बिकॉज ऑफ क्या, प्रभावी नाभिकीय आवेश, और लास्ट के जो तत्व होते हैं उनमें आकार में वृद्धि होती है बिकॉज ऑफ परिरक्षण प्रभाव। बात समझ में आ गई, हाँ या ना? अनूठी विशेषता है, यह लैंथेनॉइड संकुचन के कारण होता है। परमाणु त्रिज्या में कमी बिल्कुल नियमित नहीं है, क्योंकि यहाँ पर क्या एम प्लस थ्री आयन, कोई भी मेटल है, एम प्लस थ्री आयन में नियमित है। यानी कि हर तत्व का स्थिर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यदि आप देखें, उसका ऑक्सीडेशन स्टेट हमेशा स्टेबल किस पोजीशन में होगा, प्लस थ्री में। यह संकुचन सामान्य संक्रमण श्रृंखला में देखे गए संकुचन के समान है और इनका कारण एक ही है कि एक ही उपकोष में एक इलेक्ट्रॉन द्वारा दूसरे इलेक्ट्रॉन का अपूर्ण परिरक्षण करते हैं।
पता है क्या होता है? इसमें एक शब्द आएगा, लेंथेनॉइड संकुचन। लेंथेनॉइड संकुचन क्या होता है? लेंथेनॉइड संकुचन का मतलब होता है जब कोई भी इलेक्ट्रॉन, जब कोई भी इलेक्ट्रॉन आंतरिक कोश में भरा गया है तो आंतरिक कोश में भरने की वजह से नाभिक के नजदीक आ जाता है और नाभिक के नजदीक आने से नाभिक इस पर अपना फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा लगाता है। फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा लगाने की वजह से क्या हो जाता है कि वो इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित करता है। आकर्षित करने से क्या हो जाता है, एक वो आकार में छोटा होना शुरू हो जाता है और उसकी आकार जो है बढ़ने की बजाय क्या हो जाती है, उसका साइज कम हो जाता है। राइट, बात समझ में आ गई होगी। इसीलिए इस प्रकार आंतरिक कोश में इलेक्ट्रॉन भरने की वजह से लेंथेनॉइड तत्वों में आकार में कमी होती है और वही आकार जो है उनका आकार डी कक्षकों के, किसके, फोर डी कक्षक के तत्वों के लगभग समान प्रतीत होता है। ये बातें लिखी नहीं गई है इसीलिए मैं बोलकर बता रही हूँ, ध्यान दो, कान को खुले रखो भाई। तो इसलिए इन्हें लेंथेनॉइड संकुचन कहा जाता है। एक नंबर का क्वेश्चन आता है, व्हाट इज द लेंथेनॉइड संकुचन? लेंथेनॉइड संकुचन क्या होता है? जब लेंथेनॉइड तत्वों के अंदर आंतरिक कोश में इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं तो उनका आकार फोर डी कक्षकों के आकार के समान या बराबर हो जाता है, इसे लेंथेनॉइड संकुचन कहते हैं। क्लियर? अगर यस तो फटाफट कमेंट बॉक्स में लिख दें यस मैम, जल्दी बेटा जल्दी, very important, very very important. चलो आइए, अगला है ऑक्सीकरण अवस्था। अभी मैंने बात की थी स्टेबल ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री है, प्लस टू भी होता है और प्लस फोर भी होता है। प्लस फोर देने वाले पांच तत्व हैं जिनके नाम आपको पता है। फटाफट कमेंट बॉक्स में लिख दो जल्दी से, जिनको जिनको याद है, जल्दी जल्दी जल्दी। आइए जी, लेंथेनाइड्स में लेंथेनम सेकंड और थर्ड ये प्रमुख हैं। हालांकि कुछ तत्व थर्ड और फोर्थ की ऑक्सीकरण अवस्था भी दिखा सकते हैं, P R, N D, T B आदि, एम ओ टू ओ, ठीक है, में प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट प्रदर्शित करते हैं। याद है? हाँ या ना? फटाफट लिखो कमेंट में जल्दी से कौन कौन से तत्व हैं जो प्लस फोर भी देते हैं। क्वेश्चन आएगा यहाँ से, प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट देने वाले क्या एलिमेंट्स के नाम लिखो, यस और नो, जल्दी बताओ। मैं कई बार देखती हूँ बच्चे कहते हैं मैडम इंग्लिश में भी बोला करो, इंग्लिश में भी बात किया करो। अरे हिंदी तो हमारी मातृभाषा है, उसको कैसे छोड़ दें? हिंदी है तो सब है, बिल्कुल हम गर्व से कहते हैं, है ना? हाँ बिल्कुल बोलते हैं, हम हिंदी ही बोलेंगे भाई।
कहते हैं पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया, ऑफ कोर्स, तो हिंदी पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया, जरूरी है, है ना। देखो कहीं पर भी जाओ सब अपनी लैंग्वेज में बात करते हैं, हम ही क्यों, हम क्यों छोड़ रहे हैं? नहीं, हम भी अपनी मातृभाषा की ओर एक कदम बढ़ाएंगे ताकि हम सब मिलकर उसको आगे बढ़ा सकें। तो कोशिश किया करो हिंदी में ही पढ़ो भाई। मैं ये नहीं कह रही इंग्लिश बुरी है, इंग्लिश भी आनी चाहिए, लैंग्वेज है, ज़रूरी है, हर जगह ज़रूरी है, लेकिन हिंदी भी ज़रूरी है। ओके चलें, बात समझ में आई? तो चलो जी आगे। अब ये क्या कह रहा है, कुछ विशेषताएं देख ले। आइए, पहली, सभी लेंथेनॉइड चांदी जैसी सफेद नरम धातुएं होती हैं। लेंथेनॉइड का कलर कैसा होता है? व्हाइट। और ये कैसी होती हैं? सॉफ्ट होती हैं, ठीक है। ये तेजी से धूमिल हो जाती हैं, अगर इनमें किसी नमी में या बाहर इन्हें खुला छोड़ दें तो रिएक्टिव कर जाती हैं। बढ़ती परमाणु संख्या के साथ कठोरता बढ़ती जाएगी और समेरियम स्टील कठोर हो जाता है। ये विद्युत के सुचालक हैं। यू और वाई बी को छोड़कर कभी-कभी समेरियम एस एम और टी बी को छोड़कर घनत्व और अन्य गुण आसानी से बदल जाते हैं। कुछ तत्वों को छोड़कर इन सभी तत्वों में ऐसा गुण भी होता है कि इनके घनत्व भी बदल जाते हैं। सॉफ्ट है ना, तो चेंजेबल है ये, अगर कठोर होते तो नहीं होता, लेकिन ये तो सॉफ्ट नेचर के हैं तो बदला जा सकता है, कोई बड़ी बात नहीं। त्रिज्या संयोजक लेंथेनॉइड आयन को ठोस अवस्था और जलीय दोनों अवस्थाओं में रंगीन होता है। समाधान इन आयनों का रंग एफ इलेक्ट्रॉन की उपस्थिति के कारण हो सकता है। ठीक बात है, लेकिन इनमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन उपस्थित है, इसीलिए इनका रंग जो है कलरफुल है। अगर युग्मित होता तो कलरलेस होता। हमेशा ध्यान रखो, कोई भी क्वेश्चन आ जाए उसमें यदि पूछा जा रहा है कि क्या, अगर ये पूछा जा रहा है कि कोई भी तत्व कलरफुल है तो क्या, तो आंख बंद करना और आंसर देना क्योंकि इसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है। अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं वो क्या होते हैं, ट्रांजिशन करते हैं, थोड़ी सी ऊर्जा लेके एक्साइटेड अवस्था में चले जाते हैं, वापस अपनी अवस्था में आ जाते हैं। तो जब ये ट्रांजिशन होता है एक कक्ष से दूसरे कक्ष में, तो उस दौरान इलेक्ट्रॉन जो है वो ऊर्जा का उत्सर्जन करते हैं, अवशोषण करते हैं, तो वो कलरफुल नजर आता है। ऐसे ही कोई तत्व कलरफुल नहीं होता है, राइट। बात समझ में आई? इसीलिए मैं कह रही हूँ जो चीजें लिखी हुई है वो तो पढ़नी ही है, जो एक्स्ट्रा में मैं बता रही हूँ वो भी ध्यान से सुनो। ओके चलो बेटा, बात समझ में आ गई होगी। चलते हैं आगे अगला टॉपिक। अब आपके जो लेंथेनॉइड तत्व हैं वो किस प्रकार क्रिया कर रहे हैं, उनकी क्रियाएं कौन-कौन सी है, एक नजर उस पर।
देखो बेटा, लेंथेनॉइड जो है उसके अंदर क्या होता है, प्लस टू भी होता है, प्लस थ्री भी होता है, है ना, प्लस फोर भी होता है। तो किन के साथ वो प्लस थ्री में है, किन के साथ प्लस टू में है, किन के साथ वो प्लस फोर में है, जरा एक बार चेक करते हैं। तो अपन देखते हैं कि लेंथेनॉइड जो होता है यहाँ पर सबसे पहले हेलोजन के साथ रिएक्शन कर रहा है, यहाँ प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में है, वहीं भी एसिड के साथ रिएक्शन करके कौन सी गैस देता है, कोई भी धातु, कोई भी धातु जब भी किसी अम्ल के साथ क्रिया करती है तो क्या देती है, H2 देती है, राइट। वहीं पर ऑक्सीजन के साथ इसको जलाया जाता है तो L N two O three देता है। वहीं पर यहाँ पर भी L N two O three यानी यह भी प्लस थ्री में है। फिर है यहाँ, यहाँ भी सल्फर के साथ रिएक्शन कर रहा है, प्लस थ्री में है। यहाँ पर भी नाइट्रोजन के साथ रिएक्शन कर रहा है, प्लस थ्री में है। और यहाँ पर ये किस फॉर्म में है, एल एन सी टू, ये किस फॉर्म में है, जल्दी से कमेंट करके बताओ, जल्दी जल्दी। इसका आंसर मैं लास्ट में देके जाऊंगी, अभी नहीं। फटाफट। कार्बन की जो स्टेट होती है वो प्लस फोर भी होती है, माइनस फोर भी होती है, बस इतना ही बोलूंगी मैं, इससे ज्यादा बोलते ही तो आपको आंसर ही आ जाएगा। तो ध्यान से बताओ, कमेंट में लिखकर बताओ कि यहाँ पर कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट एग्जिस्ट कर रही है। साथ ही यहाँ पर भी बताओ, यहाँ तो साफ दिख ही रहा है, फिर भी चलो बता दो, एक इजी भी देना जरूरी है, सब में मैं थोड़ी बता दूंगी भाई। तो कहा गया है कि इस प्रकार जो तत्व होते हैं रिएक्शन जब भी करता है तो थोड़ा ध्यान से देखो कि लेंथेनम जो है प्लस थ्री और प्लस फोर में ज्यादा एग्जिस्ट कर रहा है तो उस समय वो हेलोजन के साथ रिएक्शन करता है, एसिड के साथ रिएक्शन करता है, सल्फर के साथ रिएक्शन करता है, जल के साथ रिएक्शन करता है, कार्बन के साथ रिएक्शन करता है और ऑक्सीजन के साथ भी रिएक्शन करता है। अगर वो इन सब के साथ रिएक्शन कर रहा है तो जनरली वो प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में पाया जा रहा है। जनरली plus three oxidation state में पाया जाता है, स्थायी होता है, इसीलिए वो रिएक्शन करके एक नया प्रोडक्ट देता है। बात समझ में आ गई होगी। तो फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लो, यहाँ से एक नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है, लेंथेनॉइड रिएक्शन विथ H2O, तो L N O H का होल थ्राइस, तो एल एन की वहां पर ऑक्सीडेशन स्टेट होगी तो आप कहेंगे प्लस थ्री, राइट। बात समझ में आ गई तो फटाफट जल्दी से उतार लीजिए। चलिए जी, चलिए आगे चलते हैं। अब आता है लास्ट में इसके उपयोग, यानी एफ ब्लॉक जो है उसमें जो लेंथेनॉइड्स तत्व हैं उनके यूजेस क्या हैं, जरा ध्यान से देखेंगे। लेंथेनॉइड का सबसे अच्छा उपयोग प्लेट और पाइप के लिए मिश्र धातु स्टील्स के उत्पादन के लिए है, राइट। यानी लेंथेनॉइड जो तत्व होते हैं वो प्लेट, पाइप, प्लास्टिक की चीजें नहीं होती, पाइप वगैरह होते हैं, अच्छा प्लास्टिक की नहीं, सॉरी धातुओं के जो बने हुए होते हैं, तो वो पाइप जो होते हैं स्टील्स के आते हैं, वो बनाने में भी किन का यूज किया जाता है, लेंथेनॉइड्स का। यहाँ से भी क्वेश्चन आता है, प्रसिद्ध मिस मेटल में लेंथेनॉइड धातु 95% और लोहा 5% होकर के एस सी सी और एल के अंश होते हैं। इनका उपयोग Mg आधारित मिश्र धातु, Mg यानी मैग्नीशियम आधारित धातु को गोलियां बनाने के लिए भी किया जाता है। यानी कि इनका यूजेस जो है वो छोटी-छोटी धातु की, मिश्र धातु की गोलियां बनाने में भी किया जाता है, राइट। चलो आगे, लैंथेनॉइड के मिश्रित ऑक्साइड का उपयोग पेट्रोलियम भंजन में भी किया जाता है। बहुत बार पूछा गया है पेट्रोलियम भंजन में कौन से धातुओं का यूज किया जाता है, लैंथेनॉइड धातुओं का यूज किया जाता है। वहीं पर व्यक्तिगत लैंथेनॉइड ऑक्साइड का उपयोग टेलीविजन स्क्रीन और इसी तरह की कई फ्लोरेसिंग सतहों पर, फ्लोरेसिंग सतहों में किया जाता है। फ्लोरेसिंग क्या होता है पता है? जब लाइट गिरती है तो ही रोशनी होती है, जैसे ही लाइट बंद की तो वो सडनली बंद हो जाती है। टीवी में नहीं होता, लाइट आई जब तक चल रही है तब तक स्क्रीन में सब कुछ दिखाई दे रहा है, जैसे लाइट की फट से ब्लैक हो जाता है, एक सेकंड के लिए भी नहीं रुकता ना। लेकिन एलईडी वगैरह होती है, वहां पर देखा करो, अगर आप लाइट आ रही थी तो दो मिनट अगर लाइट चली भी गई तो भी उसमें थोड़ी थोड़ी रोशनी दे रहती है। आज जाके इस प्रैक्टिकल करके देख लेना, फास्फोरिसेंस और फ्लोरिसेंस कहते हैं। ओके बेटा, बात समझ में आ गई होगी, क्लियर हो गया टॉपिक। तो जल्दी से यस मैम लिख दें और फटाफट कमेंट में बताओ क्या होता है लेंथेनम वाली सीरीज का, क्या वो कार्बन के साथ ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, जल्दी बताओ। बताया नहीं अभी तक, बातें कर लो तुम। नहीं नहीं बातें ही करो, पढ़ना है ही नहीं भाई, पढ़ना क्यों है, मैडम तो ऐसे ही पढ़ा रही है, अपना तो समय बहुत कीमती है, है ना। कोई आया है जो तुमसे मिलने आया है, यहाँ पर बातें करने आया है, उसको समय देना जरूरी है, राइट। हाँ हाँ बिल्कुल, उसको पहले दो भाई, मैडम की क्लास तो बाद में भी देख सकते हैं, मैडम तो रोज पढ़ाती हैं, आज नहीं तो कल पढ़ लेंगे, पर तुम्हें उससे बात करना जरूरी है, पता नहीं कल वो आएंगे कि नहीं, है ना। अरे सुधर जाओ भाई, पढ़ लो तुम, पढ़ लो। चले आइए, ये बातें क्लियर हो गई बेटा। लेंथेनाइड के यूज जो है जनरली मिश्र धातु बनाने में अच्छे से किया जाता है। ये सॉफ्ट होने के साथ साथ शाइनिंग भी देती हैं, इनके घनत्व भी बदले जा सकते हैं और पेट्रोलियम भंजन में भी इनका यूज किया जाता है। आइए अब आता है अगला सीरीज, क्या है आपका एक्टिनोइड्स। एक्टिनोइड्स क्या होते हैं? वे तत्व जो क्या होते हैं, थोरियम से लॉरेंशियम के चौदह तत्व शामिल हैं, इन्हें कुछ गुणों में प्रदर्शित किया जाता है। टीएच से एलआर तक के तत्व हैं वो एक्टिनोइड कहलाते हैं और ये सभी रेडियो एक्टिव होते हैं। याद रखो, ये एक्टिनी, एक्टिनम के बाद आने वाले तत्व एक्टिनोइड्स होते हैं। ओके चलो आ जाओ।
सामने दिखाई दे रहा है, क्या कह रहा है? एक्टिनॉइड्स रेडियोधर्मी तत्व हैं और पहले सदस्य का आधा जीवन अपेक्षाकृत लंबा होता है, बाद वाले तत्वों का जो जीवन होता है वो क्या होता है, आधा जीवन एक दिन से लेकर तीन मिनट तक होता है। अर्धायु काल, रेडियो एक्टिव तत्वों की अर्धायु काल देखी जाती है, क्यों? क्योंकि इनका जो जीवन काल होता है बहुत कम होता है, इसलिए पता चल जाता है कि आधा जीवन जिसका पता चल जाता है तो आधे से आधा क्या हो गया, पूरा ही जीवन। यानी ये कह रहा है एक दिन से लेकर तीन मिनट, यानी तीन मिनट से एक दिन के बीच में इनका अर्ध आयु काल है, तो सोचो पूरा जीवन काल कितना। तो ये रेडियो सक्रिय तत्व होते हैं जिनमें क्या होता है, जिन तत्वों के द्वारा रेडिएशंस उत्सर्जित होती हैं उन्हें रेडियो एक्टिव तत्व कहा जाता है, रेडियोधर्मी तत्व कहा जाता है। तो ये दिया actinium, thorium, protactinium, uranium, neptunium, plutonium, americium, cerium, berkelium, californium, einsteinium, fermium, mendelevium, nobelium और लोवेरेंसियम। तो ये वो तत्व हैं जो क्या होते हैं, जिन्हें एक्टिनॉइड तत्व के नाम से जाना जाता है। यानी एक्टिनम के बाद आने वाले चौदह तत्वों को एक्टिनॉइड तत्व कहा जाता है, जिनकी सीरीज ये है। इनके वैसे तो थापा अपन इनकी जो ट्रिक्स होती है वो भी अपन याद कर सकते हैं, लेकिन ट्रिक तो ठीक है, ट्रिक तो आप मुझे पूछेंगे तभी बताऊंगी। कहते हैं बिना मांगे ज़्यादा सलाह ना दिया करो, हैं तो कोई बात नहीं, आप मुझे कमेंट में लिख के भेज देना कि मैम हमें ट्रिक्स बताओ, तो मैं बता दूंगी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। चलो आगे आओ जी आओ। तो अब यहाँ पर भी देखो, यहाँ पर प्लस तीन तो स्टेबल है ही, प्लस चार भी स्टेबल है, राइट। यानी प्लस फोर और प्लस थ्री जो है वो सभी तत्व क्या कर रहे हैं, एग्जिस्ट कर रहे हैं। तो जरा ध्यान दो, क्या कहते हैं, प्लस थ्री प्लस फोर की रेडियाई जो होती है त्रिज्या के बारे में बात की गई है, तो थोड़ा सा ध्यान दे लेना, कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। तो इसमें से क्वेश्चन नहीं, लैंथेनॉइड में से यहाँ से क्वेश्चन आता है जो मैंने वहां पर बता दिया था। इसमें केवल जनरली आपको बस इतना पता हो कि ये रेडियो एक्टिव तत्व होते हैं, इतना याद रखना सभी। और इनकी अर्ध आयु काल जो है वो तीन मिनट से एक दिन के बीच होती है। क्लियर, बात समझ में आ गई? फटाफट यस मैम लिखो, जल्दी लिखो। और जो क्वेश्चन पूछा है उसका आंसर अभी तक नहीं किया है। अरे बच्चों चलो जी चलो, चले आगे, आ जाओ आ जाओ आओ। अब आता है अगला इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। अब इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होता है, यानी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसे लिखा जाता है। देखो जरा, सभी तत्वों के सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को तालिका से देखा जा सकता है। चौदह इलेक्ट्रॉनों को औपचारिक रूप से फाइव एफ में जोड़ा जाता है, हालाँकि थोरियम में नहीं, लेकिन पी ए और से आगे फाइव एफ ऑर्बिटल तक 103 पर पूर्ण होते हैं। आपको पता है ना, अभी अपन ने फोर एफ की बात की जिसमें फाइव डी सीरीज था, है ना। अब आएगा फाइव एफ जिसमें सिक्स डी सीरीज होगा। तो अब इलेक्ट्रॉन फाइव एफ में भरे जाएँगे और लेंथेनॉइड जैसे एक्टिनॉइड के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में भी अनियमित स्थिरता से संबंधित है। फाइव एफ ऑर्बिटल जो है वो इस तरह से आपको दिखाई देंगे। फाइव एफ जीरो भी हो सकता है, सेवन और फोर्टीन। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये रिक्त, अर्धपूरित और पूर्णपूरित है। रिक्त, अर्धपूरित, पूर्णपूरित कक्षक अधिक स्थायी <clears throat> होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि ये ना तो इलेक्ट्रॉन लेते हैं ना ही देते हैं। सेकंड थिंग, इनमें से इलेक्ट्रॉन लेने और जोड़ने के लिए अत्यधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है, इसीलिए यह अधिक स्थायी होते हैं। जल्दी से जल्दी से जल्दी से बात समझ में आ गई है तो कमेंट सेक्शन में लिख दो यस मैम। चले अब ये लिख रहा है परमाणु आकार और आयनिक आकार। इनका तरीका तो मैंने बता दिया था। परमाणु आकार उदासीन अवस्था में जो परमाणु है और इनका आकार बाएँ से दाएँ जाने पर घटता है। क्यों? क्योंकि आंतरिक कोश में इलेक्ट्रॉन बढ़ता है तो आंतरिक कोश नाभिक के पास होता है। नाभिक के पास होने की वजह से क्या होता है? अट्रैक्शन बढ़ जाता है। किसका? नाभिक का, और आकार में कमी आना शुरू हो जाती है। वहीं आयनिक अवस्था में है तो आयनिकता में भी आकार में क्या आती है? कमी, क्योंकि इनके ऊपर प्लस चार्ज धीरे धीरे बढ़ता चला जाता है। क्लियर? बात समझ में आई? तो आइए देखते हैं क्या कह रहा है कि श्रृंखला में परमाणु में एम प्लस थ्री आयनों के आकार में धीरे धीरे कमी आती है और इसे एक्टिनॉइड संकुचन कहते हैं। जब एक्टिनॉइड संकुचन कब कहेंगे? जब एक्टिनम तत्वों के बाद, जो एक्टिनियम के बाद में आने वाले तत्व हैं उनमें संकुचन होता है तो एक्टिनॉइड संकुचन, और लेंथेनम के बाद आते हैं तो उनमें क्या कहते हैं? जल्दी बताओ। और जो लेंथेनॉइड संकुचन से अधिक होता है, क्योंकि फाइव एफ जो है वो फोर एफ से भी अंदर की तरफ एग्जिस्ट करता है, नाभिक के और नजदीक आ जाता है, तो नाभिक तेजी से अपना फोर्स लगाता है और अट्रैक्ट करके आकार को छोटा कर देता है। बात समझ में आई? यस और नो? जल्दी बताओ, जल्दी, ऐसे बातें नहीं करो बेटा, जो मैं पूछ रही हूँ उसका आंसर दो। लेंथेनॉइड संकुचन, एक्टिनॉइड संकुचन का क्वेश्चन कंफर्म आएगा, लिख लो तुम, आज ही लिख लेना। अगर आपको एक नंबर के क्वेश्चन में नहीं मिल जाए तो कह देना मेरे से कि मैडम देखो नहीं, लेकिन उसके लिए जरूरी है तुम ध्यान से लिखो तो सही, देखो तो सही, ठीक है। चलूं आगे? ओके चलो आ जाओ। अब oxidation state plus three plus four होता है, प्लस फाइव भी होती है पर वो कुछ ही में होती है। तो ये कह रहे हैं कि ऑक्सीकरण अवस्थाओं की व्यापक रेंज है जो आंशिक रूप से इस तथ्य के कारण है कि 5F, 6D और 7S स्तर तुलनीय ऊर्जा के हैं। एक्टिनॉइड के पहले भाग में तत्व अक्सर उच्च ऑक्सीकरण अवस्था में प्रदर्शित होते हैं, हालांकि प्लस तीन प्लस फोर जब जल अपघटित भी हो सकते हैं। ये यूं कह रहा है कि आप जब एक्टिनॉइड तत्वों की बात कर रहे हैं तो वो एक्टिनॉइड जो तत्व हैं बेटा, उन तत्वों में स्टार्टिंग के जो तत्व हैं वो तत्व क्या होते हैं, ऑक्सीडेशन स्टेज ज्यादा दिखाते हैं, धीरे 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 कम हो जाती है, तो वो दूसरों के साथ जुड़ने की टेंडेंसी बढ़ जाती है, वो रिएक्शन करने की जो उनकी कैपेसिटी है वो बढ़ जाती है। तो ये कह रहे हैं कि पहले भाग में जो तत्व होते हैं वो उच्चतम ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करते हैं, प्लस थ्री और प्लस फोर। चलो आओ सामान्य विशेषताएं, वो इसमें एक तो एक्टिनॉइड संकुचन is a very important topic, okay, जिसको आपको ध्यान रखना है। सामान्य विशेषताएं कौन-कौन सी है, ये भी चांदी के जैसा ही होता है, विभिन्न संरचनाएं प्रदर्शित करता है। धात्विक त्रिज्या में अनियमितता आती है, वो देख ही चुके हैं धात्विक त्रिज्या में। धात्विक त्रिज्या मतलब नाभिक से जो दूरी है वो कभी कम हो रही है कभी ज्यादा हो रही है, ये लैंथेनॉइड, एक्टिनॉइड संकुचन के कारण है। अत्यधिक क्रियाशील धातु तभी तो ये रेडियो एक्टिव है और इनमें एक्टिनॉइडों के साथ प्रतिक्रिया भी करता है। ओके, यस और नो, जल्दी बताओ फटाफट फटाफट फटाफट। विशेषताएं तो सिमिलर ही है, जैसे लैंथेनॉइड्स की है वैसी एक्टिनॉइड्स की है, कोई दिक्कत नहीं तो फटाफट लिख दो फिर। यस मैम, जल्दी से चलो फिर आगे, जल्दी करो जल्दी। ओके ओके आ जाओ जी। अब ये कह रहा है उनमें से अधिकांश सुरक्षात्मक ऑक्साइड परत के निर्माण में भी, यानी आजकल क्या होता है कि जनरली जो धातुएं होती हैं वो रिएक्टिव ज़्यादा होती हैं, वायु में एसिड बेस के साथ रिएक्शन जल्दी कर लेती हैं, तो उनको प्रोटेक्ट करने के लिए भी इनका यूज़ किया जाता है। एच एन ओ थ्री से थोड़ा प्रभावित होता है, हालांकि क्षार की क्रिया इनके साथ नहीं होती है, यानी एसिड के साथ और फिर भी रिएक्शन कर जाते हैं, पर क्षार के साथ ये कोई रिएक्शन नहीं करते हैं। कौन? लैंथेनॉइड्स। पर एक्टिनॉइड तो वायु के साथ भी था, एसिड के साथ भी था, और कार्बन के साथ भी था, और किसके साथ था? सल्फर के साथ भी था। तो इस प्रकार सबके साथ रिएक्शन है, लेकिन इनकी कुछ ही के साथ रिएक्शन होती है। आगे क्या कह रहा है, एक्टिनॉइड के चुंबकीय गुण, अगर इनमें इलेक्ट्रॉन अयुग्मित है तो वो अनुचुंबकीय है। अच्छा सही से लिख देती हूँ वरना बच्चे कहेंगे कि मैडम पता ही नहीं क्या हो गया है, क्या लिखा है हमें तो पता ही नहीं चला। अगर इलेक्ट्रॉन अयुग्मित है तो होगा क्या? अनुचुंबकीय प्रवृत्ति का। और वहीं पर क्या हो, यदि इलेक्ट्रॉन युग्मित हो तो क्या होगा? प्रतिचुंबकीय।
हाँ या ना? चुंबकीय गुण समझ में आया? अधिक जटिल है। लेंथेनॉइड से इनकी जो तुलना करेंगे आप यदि चुंबकीय इफेक्ट के बारे में, तो थोड़ी सी कठिन पड़ती है, क्योंकि इनमें सभी तरह का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है, युग्मित भी है वहां पर, अयुग्मित भी है, तो अपन उसको किस कैटेगरी में, तो वो रिएक्शन के माध्यम से बताया जाता है कि ये चुंबकीय होगा, प्रतिचुंबकीय होगा, अनुचुंबकीय होगा, लोह चुंबकीय कैसा होगा। क्लियर? बात समझ में आ गई? तो फटाफट जल्दी से उतार लो इसको, जल्दी से उतारो फटाफट। हो गया? आ जाओ अगला देखो। प्रारंभिक एक्टिनोइड्स का आयनन ऊर्जा प्रारंभिक लेंथेनॉइड से कम है क्योंकि फाइव एफ ऑर्बिटल गहराई में डूबे हुए होते हैं। प्रारंभिक एक्टिनोइड की क्या है? लेंथेनॉइड से कम है। प्रथम आयनन ऊर्जा, आईपी का मतलब आयनन ऊर्जा, आईई आयनाइजेशन एनर्जी। तो प्रथम यानी कि बाह्यतम कोश में से जब इलेक्ट्रॉन आप निकाल रहे हैं तो वो तो आसानी से निकल जाएगा, लेकिन धीरे धीरे आंतरिक कोश में इलेक्ट्रॉन बढ़ते जाएंगे, अट्रैक्शन बढ़ता जाएगा, एक्टिनॉइड संकुचन बढ़ता जाएगा, तो इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल हो जाएगा। इसीलिए प्रथम तो क्या होती है कम, और उसके बाद धीरे धीरे बढ़ना शुरू हो जाती है। लेंथेनॉइड से थोड़ी क्या हो जाती है, प्रथम तो क्या होती है लेंथेनॉइड की तुलना में कम होती है। क्लियर? बात समझ आ गई? यस और नो? जल्दी इस क्लास में फटाफट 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 लिख दो जल्दी। बच्चे मैडम थोड़ा और जोश होना चाहिए। अरे भाई कितना, थोड़ा तुम भी दिखाओ जोश, फटाफट कमेंट में लिखो यार समझ में आ गया मैडम, जल्दी लिखो जल्दी फटाफट। बातें नहीं करो भाई, तुम तो तुम्हारा जोश जो है ना पढ़ाई की जगह बातों में ज्यादा यूज करते हो। चलो जी चलो आ जाओ। एक्टिनाइड यौगिक या उनके आयन संभवतः चार्ज ट्रांसफर या एफ एफ संक्रमण के कारण रंगीन होता है। ये मैंने बता दी है बात कि कोई भी तत्व अगर रंगीन है, कलरफुल है, इसका मतलब उसमें एफ एफ ट्रांजिशन हो रहा है, संक्रमण हो रहा है। अगर ऐसा नहीं होता तो क्या होता, तो वो कलरलेस होते, क्योंकि वहां पर इलेक्ट्रॉन का ट्रांजिशन नहीं, एक इलेक्ट्रॉन दूसरे कक्ष में जा नहीं रहा है, ऊर्जा का उत्सर्जन अवशोषण हो नहीं रहा है, तो वो कभी भी क्या नहीं हो सकते हैं, कलरफुल नहीं हो सकते हैं। चलो जी आगे, यस आगे आ जाओ। अब चलते हैं आगे। d एवं f ब्लॉक के कुछ महत्वपूर्ण अनुप्रयोग। पहला, यानी d और f ब्लॉक के तत्व आपस में जब मिल जाते हैं तो नया तत्व बनते हैं, यौगिक बनते हैं। नए यौगिकों का निर्माण जब होता है तो वो कौन से हैं, एक नजर डालो। लोहा और इस्पात सबसे महत्वपूर्ण सामग्री है, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट। इनका उत्पादन लोहा ऑक्साइड की कमी, अशुद्धियों को हटाने और कार्बन और सी आर, एम एन और नी जैसे एन आई निकल जैसे मिश्र धातुओं को जोड़ने पर आधारित है। यानी लोहा इस्पात जो है इनका यूज कई डी ब्लॉक के एलिमेंट्स जो होते हैं, तत्व जो होते हैं, धातुएं जो होती हैं, उनके जोड़ने में इनका यूज किया जाता है। सेकंड, कुछ यौगिकों का निर्माण विशेष प्रयोजन के लिए किया जाता है, जैसे कि वर्णक उद्योग के लिए TiO और जिंक का उपयोग के साथ साथ शुष्क सेल में उपयोग के लिए भी MnO2 का यूज किया जाता है। बात समझ में आ गई, बात क्लियर भी हो गई है। ओके, चलते हैं आगे। इस ब्लॉक के तत्वों में कई तत्व या यौगिक महत्वपूर्ण उत्प्रेरक की तरह कार्य करते हैं, क्योंकि ये लचीले होते हैं, इनके मध्य रिक्त स्थान पाया जाता है, तभी तो ये दूसरे तत्वों को रिएक्शन करने के लिए सतह प्रदान कर देते हैं, इसीलिए इन्हें उत्प्रेरकों की श्रेणी में भी रखा गया है। बात समझ में आ गई? यस और नो? जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी, अरे जल्दी बोलो, यस और नो। AgBr फोटोग्राफी में भी यूज किया जाने वाला एक महत्वपूर्ण रसायन है। AgBr के साथ साथ Ag और AgI का उपयोग भी किया जाता है। It's a very very important. जैसे लोहा इस्पात है ना, वैसे ही AgBr फोटोग्राफी में यूज किया जाता है। और लास्ट है कुछ यौगिक जैसे MnO4 minus, CrO4 और टू माइनस अच्छे ऑक्सीकरण एजेंट है। ये क्या है पता है ना? अच्छे ऑक्सीकारक है कि नहीं है? बताया था डी ब्लॉक वाले टॉपिक में, बिल्कुल। तो वही थोड़ा याद रख लेना, थोड़ा थोड़ा कुछ कुछ चीजें इसमें याद रखने जैसी हैं, पर ध्यान रखना है। आओ भाई, टॉपिक हुए पूरे, अब चलते हैं थोड़ा प्रैक्टिस सेशन कर लें, कुछ एग्जाम्पल्स, कुछ क्वेश्चंस कर लें। तो आइए, पहला प्रश्न कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सी संक्रमण धातु अधिकतम ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करती है? वैसे तो कौन सी होती है वो बताओ। प्लस एट कौन सी डी ब्लॉक का एलिमेंट देता है, जल्दी बताओ, जल्दी कमेंट में लिखो और यहाँ पर ए बी सी में से आंसर बताओ क्या हो, जल्दी बता दो, जल्दी, जरूरी है। अगर नहीं बताया तो वही अब तो गलत बात है, मैंने पूरा समझाया था। अधिकतम ऑक्सीकरण अवस्था किसकी है यहाँ पर? B, manganese plus seven, osmium plus eight पर ऑस्मियम इसमें ऑप्शन ही नहीं है, तो क्या आंसर होगा? मैग्नीज। चले आइए जी, निम्न में से कौन सा उभयधर्मी ऑक्साइड है? इसका आंसर आप खुद बताएंगे, आप सर्च करेंगे और कमेंट बॉक्स में लिखेंगे आंसर क्या है, क्योंकि ये क्वेश्चन एग्जाम में कंफर्म आता है, आता ही है, इसीलिए मैं चाहती हूँ कि आप इस पर सोचें, आंसर तभी होगा। राइट, जल्दी से मुझे बताना, कमेंट में लिख कर जाना कि इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से जल्दी, फटाफट फटाफट। होगा तो हिंट में नहीं दूंगी, दे देता हूँ तो फिर आंसर ही मिल जाएगा, लेकिन नहीं दूंगी, हिंट देने से तो क्लियर गड़बड़ हो जाती है फिर। चलो जल्दी करो इसका आंसर, आगे चलो। अमलगम, अमलगम शब्द के लिए वो एक महत्वपूर्ण धातु है, कौन सी है जल्दी बताओ। जो एक सॉफ्ट सॉफ्ट सी होती है, जनरली धातु कठोर होती है पर ये सॉफ्ट होता है, बिखर जाता है। कौन सी ऐसी धातु है जो बिखर जाती है, कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहती है? जल्दी जल्दी क्या होती है भाई, पता है? बताओ बताओ तो, अब हंस रहे हैं, बताओ। अरे बता दो भाई, जल्दी बताओ क्या है? मरकरी। ओके चलिए आओ जी आगे। मरकरी यानी पारा किस कारण से कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहता है, मिलने वाली अकेली धातु है? जल्दी बताओ। ये आंसर भी, क्वेश्चन भी कई बार आता है एग्जाम में, कमरे के ताप पर क्यों द्रव अवस्था में क्यों रहते हैं, ठोस में क्यों? ठोस में प्रबल बंध होता है लेकिन यहाँ पर दुर्बल बंध होगा। अब तो आंसर आ गया क्या, अपनी बहुत उच्च आयनन एंथैल्पी और दुर्बल धात्विक बंध के कारण। राइट, बात समझ में आ गई होगी तो फटाफट जल्दी से लाइक कर दो, कमेंट कर दो यस मैम। अच्छा, आज का जो मैंने पढ़ाया है वो आपको कैसा लगा, आपको समझ में आ गया? यस मैम लिख कर जाना और ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करो कि जितनी बार तुम चीज़ों को पढ़ सकते हो प्लीज़ बच्चों पढ़ो। It's a request for you. पढ़ने का कोई विकल्प नहीं बेटा जीवन में, ये ऐसी चीज़ है जो तुमसे कभी भी कोई नहीं छीन सकता। ज्ञान ऐसा है, जिंदगी भर तुम्हारे साथ रहेगा। तो अभी कोशिश करो, पढ़ाई पे ध्यान दो, इधर उधर की बातों पर नहीं। तो ये आपके आज चैप्टर कंप्लीट हो गया है, फोर्थ चैप्टर भी आपका, d और f ब्लॉक का भी। अब नए चैप्टर के साथ जब मैं आती हूँ तब तक खुश रहो, मस्त रहो, पढ़ते रहो। Thank you.